सबसे पहले हम सॉर्टिंग का मतलब आप सभी को क्लियर है ना? सॉर्टिंग का मतलब होता है असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। तो हम सबसे पहला सॉर्ट पढ़ रहे हैं बबल सॉर्ट। ठीक है, हर किसी का देखो पेपर में आने के लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, दूसरा पेपर में आता है हर किसी का या तो बेस्ट केस की कॉम्प्लेक्सिटी पूछेगा या वर्स्ट केस की कॉम्प्लेक्सिटी पूछेगा। तो मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ, आप इसी तरीके से खुद भी ध्यान रखने की उसको कोशिश कीजिए। समझ रहे हैं आप बात? जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, आपको उसी तरीके से इसको ध्यान रखना है, बस।
Yes sir.
ठीक तो जैसे मान लीजिए बबल सॉर्ट है, प्रोसेस इसका क्या होता है, मैं एक छोटा एलिमेंट ले लेता हूँ, eight five nine two six, मान लीजिए मैंने ये ले लिया, ठीक है। फिर इसके बाद मैं नेक्स्ट जो डिस्कस, ये मैं जनरल तरीका बता रहा हूँ, फिर इसके बाद जो मैं बताऊँगा उसका बेस्ट केस, फिर वर्स्ट केस, ठीक है। उसको कैसे काउंट करते हैं, देखो कैसे होगा इसमें, जैसे हम पास चला रहे हैं तो फ़र्स्ट पास में क्या होगा, इसकी इससे कंपैरिजन होगी फ़र्स्ट एलिमेंट की सेकंड से। अगर ये इससे बड़ा है तो फाइव चला जाएगा ऊपर, एट चला जाएगा नीचे, ठीक है।
हम्म।
तो अब एट की, अब यहाँ पे एट है इस टाइम पे, ठीक है, मैं यहाँ पे नहीं बना रहा, कटिंग ज्यादा होगी। एट की फिर नाइन से कंपैरिजन होगी, एट नाइन से बड़ा नहीं है तो एट रहेगा यहीं पे, नाइन यहाँ पे ही है। फिर नाइन की टू से होगी तो टू आ जाएगा ऊपर, नाइन चला जाएगा नीचे। फिर नाइन की होगी सिक्स से तो सिक्स चला जाएगा ऊपर, नाइन चला जाएगा नीचे। पहले पास में क्या होगा, सबसे बड़ा एलिमेंट आपको दिख रहा होगा सबसे नीचे आ गया है, ये क्लियर है भाई सबको?
Yes sir.
अगर हम पास वन की बात करें तो पास वन में, मतलब पहले पास में कंपैरिजन्स कितने हो गए, ये हम यहाँ पे पास लिख रहे हैं और हम यहाँ पे काउंट भी कर रहे हैं कंपैरिजन्स कितने हो रहे हैं और स्वैप कितने हो रहे हैं। ओवरऑल मतलब जितने ऑपरेशंस लग रहे हैं कॉम्प्लेक्सिटी वही बनती है। पास तो अभी पहला है, है ना, पहले पास में कंपैरिजन्स कितने हुए हैं, एन माइनस वन। देखिए पाँच एलिमेंट थे तो चार कंपैरिजन्स हुए हैं, ठीक है। स्वैप कितने हुए हैं यहाँ पे देखिए, ये एक मैंने जनरल केस ले रखा है, बेस्ट या वर्स्ट में आप एग्जैक्टली काउंट कर सकते हैं, बट इसमें भी आप देखेंगे तो देखिए सिर्फ एक जगह स्वैप नहीं हुआ था, बाकी स्वैप हुए थे। ये बात समझ में आ रही है? तो एग्जैक्टली काउंट करने को कभी अगर देगा कि eight five nine two six अगर इसने दे दिए और स्वैप पूछ लेता तो हम कैसे कर सकते थे? ऐसे क्वेश्चन बच्चों बन जाते हैं कि मान लीजिए दो पासेस तक, या मान लो सेकंड पास के बाद एरे क्या बनेगा, या फ़र्स्ट पास के बाद कि इनपुट एरे ये है, फ़र्स्ट पास के बाद क्या बनेगा, तो फ़र्स्ट पास के बाद ये बनता, क्लियर है? फ़र्स्ट पास में अगर ये काउंट करा लेता कितने स्वैप हुए हैं, देखो कंपैरिजन तो चार होते, पाँच एलिमेंट थे, तो अगर स्वैप पूछता तो देखिए एट और फाइव में स्वैप हुआ था, हुआ था। फाइव, जब एट की नाइन से कंपैरिजन हुई थी तब स्वैप नहीं हुआ था, है ना। फिर नाइन और टू की कंपैरिजन हुई थी तब स्वैप हुआ था, फिर नाइन और सिक्स की कंपैरिजन हुई थी स्वैप हुआ था, मतलब तीन स्वैप हो चुके थे, ठीक है।
Yes sir.
बट यहाँ पे स्वैप मत काउंट करिए, जनरल केस ले रखा है। पेपर में कॉम्प्लेक्सिटी पूछता है तो बेस्ट केस या वर्स्ट केस की पूछता है, बट प्रोसेस मैं एक जनरल वाला एग्जांपल पहले ऐसे लिया है जिससे आपको प्रोसेस आ जाए, तो यहाँ पे काउंट नहीं कर रहे हैं, प्रोसेस देख रहे हैं। क्लियर है भाई?
अब फाइव की एट से होती तो कोई स्वैप नहीं होगा, ठीक है?
Yes sir.
एट की टू से होगी, टू ऊपर एट नीचे, कंपैरिजन हुई, स्वैप हो गया। फिर एट की होगी सिक्स से, सिक्स आ गया ऊपर, एट आ गया नीचे। अब एट की नाइन से करने की ज़रूरत नहीं है, ये मैंने लाइन इसलिए खींची है। फ़र्स्ट पास में सबसे बड़ा एलिमेंट सबसे नीचे आ गया था। आप इससे कंपैरिजन करते भी, एट और नाइन की कंपैरिजन होती भी, तो क्या स्वैप होता क्या? नहीं होता ना।
No sir.
तो इसीलिए देखिए सेकंड पास में कंपैरिजन कितनी हो चुकी है, एन माइनस टू। अगर आप बात करते तो पाँच माइनस टू यानी थ्री कंपैरिजन हुई हैं। स्वैप अभी हम काउंट ही नहीं कर रहे, है ना। अब देखिए सेकंड पास के बाद अगर आप देखें तो दो बड़े एलिमेंट सबसे नीचे जा चुके हैं, है ना।
Yes sir.
अब अगर यहाँ पे Comparison होती टू और फाइव की तो टू आ जाता ऊपर, फाइव आ जाता नीचे।
Yes sir. Perfect.
फाइव और सिक्स की कंपैरिजन आती कोई स्वैप नहीं होता।
No नहीं।
इसके बाद देखिए थर्ड लार्जेस्ट ऊपर आ चुका है थर्ड पास में, Comparison हो चुके हैं एन माइनस थ्री।
Yes sir.
स्वैप हम इसलिए काउंट नहीं कर रहे, एक जनरल केस है ना। स्वैप वगैरह कभी किसी, देखो अगर काउंट करने के लिए बोल देता तो आप काउंट कर सकते थे।
Yes sir.
पहले पास में कितने स्वैप हुए थे, तीन, है ना। फिर जब अगर हम सेकंड पास में हमने बात की थी, अरे यहाँ पे तीन कम पास स्वैप हुए थे ना, फिर फाइव की, इस वाले में फाइव की एट से हुई थी, स्वैप नहीं हुआ था।
Yes sir.
एट की टू से स्वैप हुआ था, टू की सिक्स से स्वैप हुआ था, मतलब सेकंड पास में दो स्वैप हुए थे। third पास की अगर हम बात करें तो फाइव की टू से हुई थी, स्वैप हुआ था, फाइव की सिक्स में स्वैप नहीं हुआ था।
Yes sir.
पास फोर चलेगा तो पास फोर में आप देख सकते हैं टू की फाइव से होगी, कोई स्वैप नहीं होगा।
नहीं होगा।
ये अब देखो पेपर में क्वेश्चन 99% देखो पिछली बार तीन क्वेश्चन ऐसे बने हैं कि आफ्टर सेकंड पास क्या एलिमेंट होंगे। अब ये एलिमेंट पाँच होते दस होते, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आपको प्रोसेस चलाना अगर आ गया तो। ये बात समझ आ रही है?
Yes sir.
एक सेकंड भाई, हेलो, ओके। <clears throat> यहाँ पे ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, ये बात सही है सबको, है ना।
Yes sir.
स्वैप हमें अभी काउंट नहीं कर रहे, मैंने अभी आपको सिर्फ क्या सिखाया, बबल सॉर्ट का प्रोसेस, एक जनरल Case लेके, है ना, एक हमने जनरल केस ले रखा है तो हम कॉम्प्लेक्सिटी काउंट करने के पर्पज से नहीं देखा।
Yes sir.
बट देखिए एक चीज आप समझ सकते हैं, मैक्सिमम पास कितने चल सकते हैं बच्चों, एन माइनस वन। क्या इससे ज्यादा पास चल जाएँगे क्या किसी भी सॉर्टिंग में? एक पास में हर बार क्या हो जा रहा है, एक एलिमेंट सॉर्ट हो रहा है, सबसे बड़ा Element तो सबसे बड़ी लोकेशन पे पहुँच ही रहा है ना।
Yes sir.
तो at least अगर मैं पाँच एलिमेंट है, चार पास चला दूँ तो चार बड़े एलिमेंट नीचे पहुँच गए, तो सबसे ऊपर सबसे छोटा ही बचेगा ना, उसके लिए पास चला के देखने की जरूरत थोड़ी ना है।
Yes
क्लियर हो गई बात सबको?
sir.
जल्दीबाजी का काम नहीं करेंगे, एक बार अब दोबारा करना है तो कर लेते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कॉम्प्लेक्सिटी की बात कर लेते हैं। बबल सॉर्ट का, बबल सॉर्ट का मैं ले रहा हूं कौन सा case, best case. Best case किसको बोलते हैं? अगर आप सॉर्ट करना चाहते हो असेंडिंग ऑर्डर में और ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में मिल जाए एलिमेंट, तो ये तो बेस्ट केस होगा। बट बेस्ट केस में इसमें कितना टाइम लगेगा वो हमें देखना है, है ना। तो देखो बच्चों पास कितने चलेंगे इसमें, ये देखिए, ये आपको इनपुट एरे दिया। फर्स्ट पास में क्या होगा, यहाँ पे देखिए निताश्री, वन की टू से कंपैरिजन हुई, स्वैप होगा क्या?
No.
To की थ्री से कंपैरिजन होगी, स्वैप होगा?
No.
Three की फोर से स्वैप होगा?
No.
फोर की फाइव से स्वैप होगा।
नो.
अब आप यहाँ पास वन में स्वैप कितने हुए? ज़ीरो।
Zero.
Zero.
कंपैरिजंस कितनी हुई है?
Four.
फोर, यानी एन माइनस वन, है ना?
N minus one.
N minus one.
N minus one.
अगर हम बात करें तो पास की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आ गई? ऑर्डर ऑफ़ वन। स्वैप की आ गई ऑर्डर ऑफ़ वन।
Yes sir.
कंपैरिजंस की आ गई ऑर्डर ऑफ़ एन बोल सकते हैं आप। अगर ओवरऑल करें तो सबको ऐड कर लीजिए, तब भी कॉम्प्लेक्सिटी ओवरऑल कितनी आएगी? देखो, ये आपको चार क्वेश्चंस बन चुके हैं। पास की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? बेस्ट केस में। स्वैप की क्या होगी? बेस्ट केस में। देखो, मैं रटना नहीं बता रहा हूँ आपको। आपको करना क्या है? कोई सा भी एरे आए, भाई, कोई सा भी सॉर्टिंग आए, कोई सी भी टेक्निक, आप एक एरे बना के नहीं देख सकते क्या? बेस्ट केस में आप one two three four five लिख लो, वर्स्ट केस में four five four three two one लिख लो। एक बार वो टेक्निक चला लो जो प्रोसेस मैंने आपको चलाना सिखाया है। दैट्स इट. क्लियर है? अब बबल सॉर्ट में देखो एडवांटेज क्या है, अगर आपका एक भी स्वैप नहीं हो रहा ना किसी भी पास में, जहाँ पे भी स्वैप होने बंद हो जाए, दैट मीन्स एरे सॉर्ट हो चुका है। जब हमने डिटेल वाली वीडियो पढ़ी थी ना, तो मैंने उस तरीके के एग्जाम्पल्स भी लिए थे। मैं उस वीडियो को भी अपलोड कर दूँगा, तो मैं यहाँ पे टाइम बर्बाद नहीं कर रहा। प्लस आपको पेपर के पर्सपेक्टिव से करना है, तो एक तो आपको एल्गोरिदम चलाने का तरीका आना चाहिए, दूसरा आपको बेस्ट केस और वर्स्ट केस पता होना चाहिए। दैट्स इट. मैंने आपको क्या बोला, जितने भी सॉर्टिंग आप सब में बेस्ट केस में ये ले लेना, वर्स्ट केस में five four three two one. Worst क्या होता है, जैसा एलिमेंट चाहिए उससे जस्ट उल्टा पड़ा है। ये बात क्लियर है पूजा? ठीक है नेहा, बात क्लियर है?
Yes sir.
Sir clear.
अब आपको देखो सारे सॉर्टिंग हम कर रहे हैं और कम से कम सॉर्टिंग के एरे में से 50% क्वेश्चन सॉर्टिंग के ऊपर है, है ना? तो इसलिए सॉर्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सही से देख लीजिए। अब अगर इसके हम वर्स्ट केस की बात कर रहे हैं, वर्स्ट केस में मैं यार एक देखो, आप शुरू में जब एक दो तीन चार पाँच बार प्रैक्टिस करेंगे तो कोई सा भी क्वेश्चन आए आप डायरेक्ट मत करना। मैं आज आपको क्वेश्चन करना भी सिखाऊँगा, मैं बार बार इसको यूज करूँगा तो आपका कई बार रिवीजन हो जाएगा, वीडियो में डाल दूँगा, उसके बाद आप इसको एक दो बार फास्ट मोड में देख सकते हैं तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, समझने वाला सब्जेक्ट यही है, बाकी सब तो बहुत जल्दी जल्दी कवर होंगे। ठीक, अब वर्स्ट केस में एलिमेंट क्या है, मान लीजिए आपके पास five four three two one पड़ा है। अब यहाँ पे देखना है कॉम्प्लेक्सिटी कैसे चलेगी। ठीक, पास देख लेते हैं कितने पास चलेंगे, कंपैरिजंस एंड स्वैप। ठीक, अब देखिए पहले पास में क्या हो रहा है, फाइव की फोर से कंपैरिजन होगी, प्रोसेस क्या कहता है, अगर ये बड़ा है तो स्वैप हो जाएगा, है ना। फोर की थ्री, अब फाइव आ गया यहाँ पे, फाइव की थ्री से होगी थ्री ऊपर फाइव नीचे, फाइव की टू से होगी टू ऊपर फाइव नीचे, फाइव की वन से होगी वन ऊपर फाइव नीचे।
Yes sir.
पहले पास में सबसे बड़ा एलिमेंट सबसे नीचे आ जाएगा।
Yes sir.
पास वन में आप कंपैरिजन बताइए कितने हुए, एन माइनस वन, और हर जगह स्वैप भी हुआ है, स्वैप भी कितने हो गए, N minus one, है ना।
N minus one.
अब अगर आप पास टू चलाएँगे, आप इसमें गौर करके देखिए, स्वैप होगा, कंपैरिजन होगी, यहाँ पे भी होगा, यहाँ पे भी होगा, तो थ्री आ जाएगा ऊपर, फिर टू, फिर वन, फिर फोर। समझ में आ रही है? फोर की फाइव से करके देखने की कोई जरूरत है नहीं।
Yes sir.
सेकंड पास में कंपैरिजन हो गया एन माइनस टू, स्वैप हो गया एन माइनस टू।
Yes sir.
अब देखो पेपर के पर्सपेक्टिव से तो आप सिर्फ ये लो, एक बार चला के देखो, अगली बार फिर चलाओगे, अब आपको याद करने की जरूरत है क्या?
मैं कह रहा हूँ आप इसको एक या दो बार प्रैक्टिस करेंगे, आप सब खुद समझ जाएँगे कौन सा केस बन रहा है। थ्री की टू से होगी तो टू ऊपर थ्री नीचे, वन ऊपर थ्री नीचे, फोर फाइव।
Yes sir.
थर्ड पास में हम देखें तो कंपैरिजन हुई है एन माइनस थ्री, स्वैप हुए N minus three. Is it clear?
Minus two.
इसके बाद अगर हम बात करें टू की वन से होगी, वन ऊपर टू नीचे, और थ्री फोर फाइव ऐसे ही था।
Yes sir.
फोर्थ पास में कंपैरिजन कितनी हुई एन माइनस फोर, स्वैप कितने हुए एन माइनस फोर। इसकी वैल्यू इक्वल टू वन भी आ चुकी है। अब अगर एलिमेंट सौ होते तो ऐसे ही ऐसे करते हुए आगे बढ़ते ना, लास्ट में कितना पहुँच जाता, वन पहुँच जाता। ये बात क्लियर है? अगर आप पासेस की कॉम्प्लेक्सिटी देखो, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, पास की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है, तो कितने पास चल सकते हैं मैक्सिमम?
Yes sir.
फोर का मतलब एन माइनस वन नहीं आ गया था क्या? तो पास कितने चल सकते हैं मैक्सिमम? एन से ऊपर पास थोड़ी चल जाएँगे, एन माइनस वन ही पास चलेंगे मैक्सिमम। तो पासेस की कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ एन। अगर आप कंपैरिजन देखें तो वन से एन माइनस वन तक का सम कितना होता है बच्चों? N N minus one by two. तो कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी? N square by two minus N by two, यानी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। ये बात सबको क्लियर होगी। सेम स्वैप की हो जाएगी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। आप अगर ओवरऑल ऐड भी कर दीजिए तो ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? Two N square plus N. Still overall complexity भी कितनी आएगी? ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं?
Sir.
पेपर के पर्सपेक्टिव से आपको कुछ नहीं करना, बेस्ट केस आए ये लिखो और एक बार प्रोसेस चला के देख लो। आपको पता है पहले पास में मुझे पता चल गया है सॉर्टेड है, आगे क्यों चलूं, कहानी खत्म।
Yes sir.
क्लियर हुई या नहीं हुई?
Yes sir.
तो ये है आपका बबल सॉर्ट, है ना। इसके बाद हम बात कर रहे हैं इंसर्शन सॉर्ट की। किसकी? इंसर्शन सॉर्ट की। बिल्कुल सेम तरीका है, इसलिए इसको डिस्कस कर रहे हैं। बिल्कुल same, exactly same like bubble sort, complexity भी एग्जैक्टली सेम है, बट थोड़ा सा डिफरेंस है। बेस्ट केस में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक। पहले प्रोसेस देख लेते हैं। अगर आपने कभी कार्ड्स खेले हैं, प्लेइंग कार्ड्स, तो उसमें आपको पता है, आपको अगर मैं पत्ते डिस्ट्रीब्यूट कर दूँ, आपके पास मान लीजिए खूब सारे पत्ते आए, ठीक। अब आप उनको अरेंज करते हैं, मान लीजिए आप क्या करते हैं, असेंडिंग ऑर्डर में लगाते हैं जनरली। मान लीजिए मेरे पास जो आया था टू आया था, नाइन आया था, फाइव आया था, सिक्स आया था, के आया था, क्यू आई थी, किसी कलर की। तो मैं किस तरीके से इसको अरेंज करने की कोशिश करता हूँ? अगर मेरे पास ये एलिमेंट्स आए हैं, मैं किस तरीके से अरेंज करता हूँ कि अब मैंने अपने हाथ में टू रख लिया, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूँ, अच्छा मान लो मेरे पास टू फाइव और सिक्स पड़े थे अभी तक, टू फाइव सिक्स पड़ा है और नाइन पड़ा है, मान लीजिए ये एलिमेंट पड़े थे। अगला एलिमेंट मेरे पास आ गया थ्री। आप क्या देखते हो, अच्छा इससे छोटा है, इससे छोटा है, इससे छोटा है, यहाँ लगा दो। ऐसे ही करते हो आप कि नहीं? हेलो, अगर आपके पास एट आता, अब आपके पास यहाँ पे के भी पड़ा था, मान लीजिए के भी पड़ा था, आप क्या करते हैं, आपके पास मान लीजिए एलिमेंट आया एट, आप क्या करेंगे, के से छोटा है, नाइन से छोटा है, यहाँ लगा दो। समझ रहे हो कि नहीं?
Yes sir.
इस तरीके से ही कार्ड्स अगर आपने खेले होंगे तो ऐसे करते हैं, बट उसको छोड़ते हैं, हम जनरल डिस्कशन करते हैं किस तरीके से हम इसमें करते हैं। मान लीजिए आपके पास एलिमेंट है एट, टू, फाइव, नाइन और सिक्स। इसमें करने का तरीका क्या है, देखो आप टू की कंपैरिजन एट से करेंगे। कैसे चलता है पास? मैं एक जनरल केस ले रहा हूँ। ठीक है? पास कैसे चलेंगे? टू की कंपैरिजन करूँगा एट से। ठीक है? टू की कंपैरिजन एट से की तो स्वैप हो जाएगा यहाँ पे। पहले पास में जब आप पहले पास सब चला रहे हैं, पास वन, तो आप कंपैरिजन कैसे कर सकते हैं? टू की एट से कंपैरिजन करिए, अगर ये इससे छोटा है तो स्वैप कर दो। तो पास वन में देखो आपको प्रोसेस क्यों इंपॉर्टेंट है, पिछली बार क्वेश्चन जितने कॉम्प्लेक्सिटी में आए उतने क्वेश्चन इस पर आए हैं कि पहले पास के बाद आउटपुट क्या होगी या सेकंड पास के बाद क्या होगी। तो देखिए इसमें पास में ऐसे नहीं चलता, इसमें सिर्फ इसकी कंपेरिजन इससे हुई, क्लियर है? और अगर छोटा है तो स्वैप हो गया, यानी पहले पास के बाद आउटपुट ये होगी। सेकंड पास के बाद जब पास टू चलेगा तो आप पास टू में इस एलिमेंट के पास पहुँचेंगे, इस एलिमेंट की कंपैरिजन होगी एट से, छोटा है स्वैप होगा। क्लियर हो रही है? यानी एट आ जाएगा यहाँ, इन दोनों को तो छेड़े हुई मत। अब फाइव यहाँ पे आ चुका है, फाइव की कंपैरिजन होगी टू से, छोटा नहीं है तो स्वैप नहीं होगा। सेम लाइक बबल सॉर्ट, इस कंपैरिजन में दो कंपैरिजन हो चुकी थी। ठीक है, पास थ्री आप चलाते हैं, पास थ्री, इस केस में क्या होगा देखिए, हमारे पास क्या हो रहा है, नाइन की कंपैरिजन होगी एट से, क्या पूजा नाइन एट से छोटा है?
Sir.
नहीं है तो हम आगे ही नहीं बढ़ेंगे। समझ में आ रही है?
Yes sir. Yes sir.
यानी कि इस पास के बाद two five eight nine six as it is रहेगा। अब हम पास फोर पे आ जाते हैं।
Four.
पास फोर में क्या हो रहा है हमारे पास, अगर हम बात करें Six की कंपैरिजन होगी नाइन से, स्वैप होगा।
Sir.
फिर Six की होगी एट से, स्वैप होगा।
Yes sir.
सिक्स की होगी फाइव से, स्वैप नहीं होगा। बट कंपैरिजन इतनी हुई थी, जनरल केस है इसलिए काउंट करके कुछ नहीं दिखाऊँगा, बेस्ट या एवरेज में काउंट करके दिखाऊँगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा टू फाइव, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स एट और नाइन। समझ में आई? पास सॉर्ट हो चुका है, एलिमेंट एन थे तो पास कितने चलेंगे, एन माइनस वन, यानी पाँच एलिमेंट थे तो पास कितने चलेंगे, चार। मेरे ख्याल से प्रोसेस क्लियर हुआ होगा।
Yes sir.
अब मैंने क्या लिया है, इंसर्शन सॉर्ट का मैं कौन सा केस ले रहा हूँ, बेस्ट केस। अब देखिए इसमें बेस्ट केस में मैंने आपको क्या बताया, एलिमेंट क्या ले लिया करो आप, one two three four five, है ना। आपको जब शुरू में कॉम्प्लेक्सिटी कैलकुलेट करनी है ना बच्चों किसी भी चीज की, रटो मत, आप सिर्फ एलिमेंट ये लो। मुझे तैयार क्या करना है, सब चीजों का बेस्ट केस वर्स्ट केस तैयार करना है ना। हेलो, तो आपको एलिमेंट लेने मैंने बता दिया आप क्या एलिमेंट लेने हैं आपको।
Yes sir.
बाकी इसकी रिकॉर्डिंग मैं सेशन की दे दूँगा आपको, आप इसको एक बार दो बार देखेंगे ना तो आपकी सॉर्टिंग खत्म होगी, तो समझ लीजिए डेटा स्ट्रक्चर का थर्टी परसेंट पोर्शन खत्म हो गया।
Yes sir.
ठीक है, बाकी सब में घुमा फिरा के कोई चीज बनती नहीं। इसमें भी क्वेश्चन लिमिटेड है, बट चूँकि छह सात तरीके की सॉर्टिंग है तो कंफ्यूज हो जाते हैं। एक दो बार आपने चला के देख लिया ना, चला के देखना है जनरल केस, ठीक है, और बेस्ट और वर्स्ट की प्रैक्टिस करनी है। जनरल इसलिए क्योंकि पेपर में क्वेश्चन आ जाता है, कुछ एक एरे दे दिया, उसके बाद पूछ लिया पास वन के बाद इसमें क्या होगा या पास टू के बाद क्या होगा। बेस्ट वर्स्ट इसलिए क्योंकि डायरेक्टली कॉम्प्लेक्सिटी पूछता है, याद करोगे कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए एक बार ये लिखो, खुद चला के देख लो। इंसर्शन सॉर्ट का प्रोसेस क्या बोलता है, पास वन में हमें क्या करना पड़ेगा, सेकंड एलिमेंट की कंपेरिजन होगी इससे, क्या स्वैप होगा क्या, होने का तरीका इसको कुछ और होता है, यहाँ पे हम माइनस इनफाइनाइट मानते हैं, उसके अकॉर्डिंग करते हैं, बट मैं आपको डेटा स्ट्रक्चर में कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ। हमें चीज़ चार या पाँच दिन में खत्म करनी थी तो उसके हिसाब से नहीं कर रहे हम कि डिटेल में दो महीने, चार महीने एक ही सब्जेक्ट पढ़ना है। क्लियर है? तो जिस तरीके से प्रोसेस बता रहा हूँ, इस तरीके से ही कर लेना, और कहीं कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। टू की वन से कंपेरिजन होगी, स्वैप होगा क्या?
नो सर.
तो यानी पहले पास के बाद आउटपुट क्या बचेगी? यही बचेगी।
Yes sir.
फिर पास टू में हम क्या करेंगे? थ्री की टू से होगी। छोटा ही नहीं है तो हम आगे जाएँगे ही नहीं ना। तो पास टू में होगा क्या?
Yes sir.
एक कंपैरिजन हुई, स्वैप कितने हुए?
No sir.
ज़ीरो।
Zero.
पास थ्री में अगर मैं बात करूँ तो फोर की कंपैरिजन थ्री से होगी, इससे ही छोटा नहीं है तो आगे करके देखने की ज़रूरत ही नहीं है ना। तो ये फिर one two three four five बचेगा।
Yes sir.
पास फोर में, बट मैं ऐसे नहीं बता सकता, शॉर्ट हो गया ना। मान लो आगे ज़ीरो होता तो चला के तो देखना पड़ेगा ना।
Yes sir.
यानी इसमें हमेशा पास कितने चलेंगे? N minus one. Bubble sort इकलौता ऐसा सॉर्ट है जिसमें अगर पहले पास में एक भी स्वैप नहीं हुआ तो आप यहीं से एग्जिट ले लो और बाहर आ जाओ कि क्या है कि कुछ नहीं है। बेस्ट केस में इसमें जो है ना बच्चों, यही चीज़ अलग है, पास की कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ़ वन है। बाकी जितनी भी सॉर्टिंग देखोगे सब में पासेस ऑर्डर ऑफ़ एन ही चलने हैं, यानी एन माइनस वन पास चलेंगे ही। समझ में आ रही है? हेलो, ये इकलौता डिफरेंस है बबल सॉर्ट में और इंसर्शन सॉर्ट में।
Sir.
अभी दिखाऊँगा। देखिए पास फोर में क्या होगा, फोर की फाइव से कंपेरिजन हुई, one two three four five. अगर बच्चों में काउंट करूँ, इसमें पहले पास में कंपैरिजन कितने हुए? कंपैरिजन इधर लिख रहा हूँ मैं, कंपैरिजन यहाँ पे लिख रहा हूँ स्वैप, ठीक है, और यहाँ पे हम पास लिखते थे। पास तो उधर लिखी दिया हमने, तो पास लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। पहले पास में कंपैरिजन कितना हुआ है? एक, स्वैप कितना हुआ है?
Yes sir.
ज़ीरो। दूसरे पास में एक, ज़ीरो, एक, ज़ीरो, एक, ज़ीरो। अरे हर पास में एक एक कंपैरिजन हुआ है ना, स्वैप हुआ है ज़ीरो।
Yes sir.
टोटल कंपैरिजन कितने हो गए? N minus one. Swap कितने हो गए?
Minus.
ज़ीरो। पासेस कितने चले हैं? Pass total N minus one. आप देख लीजिए बबल सॉर्ट में भी पास कितने, पहले बबल सॉर्ट में पास चला था वन, लेकिन यहाँ पे पास की कॉम्प्लेक्सिटी है order of N. Comparison वहाँ पे भी पहले वहाँ देखो बबल सॉर्ट में पहले ही पास में कितने कंपैरिजन हो चुके थे?
Yes sir.
एन माइनस वन। तो पास की कॉम्प्लेक्सिटी वहाँ पे भी कितनी थी? मतलब सॉरी कंपैरिजन की ऑर्डर ऑफ़ एन ही थी। स्वैप की कितनी थी? वहाँ पे भी ऑर्डर ऑफ़ वन ही थी। ये दोनों बात एग्जैक्टली सेम थी। Overall complexity overall best case में इसकी भी कितनी है? ऑर्डर ऑफ़ एन है। क्लियर हो रही है बात? देखो चार चीज़ें ध्यान रखनी है। बबल सॉर्ट में भी overall complexity order of N थी, यहाँ पे भी ऑर्डर ऑफ़ एन है। डिफरेंस दोनों के चलाने वाले पोर्शन में है। बबल सॉर्ट में पहले ही पास में आप बाहर आ गए थे, कॉम्प्लेक्सिटी भले से ऑर्डर ऑफ़ एन आई थी, लेकिन इसमें पासेस आपको कंप्लीटली पूरे चलाने पड़े थे।
Yes sir.
प्रियंका, आप पहला बबल सॉर्ट आपने नहीं देखा है, आप मैं वीडियो सेंड करूँगा, आप उसमें देख सकते हैं, आगे वाले समझ लीजिए, ठीक है।
अब इसमें इसका हम कर रहे हैं इंसर्शन सॉर्ट का वर्स्ट केस। इनको सिर्फ़ एक या दो बार आपने देख लेना, आप ज़िंदगी भर भूलेंगे नहीं, सिर्फ़ चला के देखना है खुद से, ठीक? मैंने आपको पेपर के पर्सपेक्टिव से क्या बोल रखा है, आपको सिर्फ़ बबल वो बेस्ट केस वर्स्ट केस तैयार करना है, वो भी कैसे, एक बार लिख के। बेस्ट केस में one two three four five मान लो, वर्स्ट में five four three two one ले लो। तो मैंने क्या ले लिया, five four three two one ले लिया। प्रोसेस क्या कहता है इसमें, पास वन में हम क्या करेंगे निताश्री, फोर की कंपेरिजन फाइव से करेंगे,
Hmm. Yes sir.
ये इससे छोटा है तो फोर आ जाएगा इधर, फाइव आ जाएगा इधर। अगर हम बात करें कंपैरिजन और स्वैप, पहले पास में कंपैरिजन कितने हुआ, एक, स्वैप कितना हुआ, एक। बबल सॉर्ट में उल्टा था, इसमें सबसे लास्ट में एक कंपैरिजन एक स्वैप था, पहले पास में एन माइनस वन कंपैरिजन थी। आप देखिए ना बबल सॉर्ट में पहले पास में देखो, पहले पास में इसकी इससे comparison, swap, comparison, swap, comparison, swap, comparison, swap, पहले पास में n minus one comparison, n minus one swap, last वाले में देखो एक ही कंपैरिजन हुई थी, एक ही स्वैप, बिल्कुल उल्टा चलता है, ठीक है। अब पास टू चला के देखिए, पास टू में क्या करना पड़ेगा बोलिए, थ्री की फाइव से होगी कंपैरिजन होगी, स्वैप होगा। फिर थ्री आ गया यहाँ पे, थ्री की फोर से होगी, कंपैरिजन भी होगा और स्वैप भी होगा। तो three four five two and one, दो कंपैरिजन दो स्वैप। पास थ्री देखिए क्या होगा, पास थ्री में हमारे पास क्या होगा, टू की कंपैरिजन फाइव से होगी, स्वैप होगा। फिर टू की फोर से स्वैप होगा, टू की थ्री से स्वैप होगा, यानी टू थ्री फोर फाइव और वन आ जाएगा। आप इसको एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे ना, कहानी खत्म है, देखते ही आपको पता चल जाएगा पास की कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, कंपैरिजन की कितनी है और स्वैप की। आपने अच्छा मैं कह रहा हूँ ये एलिमेंट ले लिया, आपको अपने आप दिमाग में नहीं आ जाएगा अच्छा पहले में एक फिर दो फिर तीन, यानी एन माइनस वन तक होगी, यानी कंपैरिजन की कितनी आएगी order of n square, swap की कितनी आएगी order of n square, overall कितनी आ जाएगी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। चला के देखने की जरूरत थोड़ी है, समझ रहे हो कि नहीं?
Yes.
मगर डायरेक्ट रटोगे दिक्कत है। आप ये लिख लो, एक प्रोसेस को सिर्फ दो पासेस तक चला लो, आपको खुद आइडिया लग जाएगा ऑर्डर ऑफ एन आ रही है, एन स्क्वायर आ रही है, क्या आ रही है। ये बात समझ में आई सबकी या नहीं?
Yes sir.
पास फोर में देखिए, पास फोर में सॉर्ट हो ही जाता, वन की फाइव से, इसकी इससे, इसकी इससे, इसकी इससे, एन माइनस वन कंपेरिजन होती, एन माइनस वन स्वैप हो जाते, यानी फोर और फोर, फोर का मतलब फाइव के केस में एन माइनस वन हो गया ना, वन से एन माइनस वन तक का सम ये आ जाता, ये आ जाता। मेरे ख्याल से सबको ये बातें क्लियर हो गई होंगी एकदम एग्जैक्टली, ठीक है।
Yes sir.
इसके बाद नेक्स्ट वाली कंपैरिजन कॉम्प्लेक्सिटी हमें कौन सी करनी थी, इन सबको समराइज करके एक पेज पे लिख लेना, ठीक है। मैं क्वेश्चन आंसर कराऊँगा, सिर्फ वो देख लेना। इसके बाद हमारी है एक्सचेंज सॉर्ट, कौन सी है, एक्सचेंज सॉर्ट। अब देखो मैं क्विक सॉर्ट में आपको प्रोसेस करना बता दूँगा, उसके बाद बेस्ट वर्स्ट कुछ ज्यादा डिस्कस हम करेंगे नहीं, उसका मैं रिकर्सिव फॉर्मूला बता दूँगा, चूँकि हमने एरे वाले में कल वो डिस्कस कर लिया ना, टी एन इक्वल्स टू कैसे करके हम करते हैं, two T N by two या कुछ लिख रहे हैं तो मास्टर्स एल्गोरिथम सिखाई है ना कल, उसके बेसिस पे डायरेक्ट रख के निकाल लेना है, दैट्स इट, कहानी खत्म, ठीक है।
सर।
मतलब पेपर में अगर वो आए तो उसका सिर्फ़ केस सोच लेना, आंसर कर देना है। एक्सचेंज सॉर्ट में कैसे काम हो रहा है? जनरल केस ले लो, eight four three one six और नाइन, ये है कुछ। एक्सचेंज सॉर्ट या इसी का नाम क्या होता है? दूसरा नाम भी है इसका कोई? बोलिए। सिलेक्शन सॉर्ट, क्या नाम है?
Sort. Selection.
सिलेक्शन सॉर्ट, ठीक है। इसके अंदर कैसे काम होता है देखिए, इसको मानते हैं मिनिमम। कल हमने एरे पढ़ाया था, मिनिमम मैक्सिमम समझाया आपको। क्या तरीका होता है उसको निकालने का? अगर आपको असेंडिंग ऑर्डर में करना है, पहले एलिमेंट को मानिए मिनिमम, पूरे से कंपेयर करिए। देखिए डिफरेंस देखिए इसमें इंसर्शन सॉर्ट और बबल सॉर्ट से क्या है। आप कंसेक्यूटिवली नहीं कर रहे हो, पूरे से कंपैरिजन कर रहे हो। जो भी सबसे छोटा है उसके साथ इसको स्वैप कर दे रहे हो। सबसे छोटा कौन है? वन। तो वन आएगा ऊपर, एट आएगा यहाँ पे। समझ में आ रही है बात कि नहीं? पहले पास में क्या हुआ है यहाँ पे? हेलो? और ये सबसे छोटा को छोड़ दो अब आप, ठीक है। अब सेकंड को मानो मिनिमम, पूरे से करो कंपैरिजन। सबसे छोटा कौन आया है इस केस में? थ्री।
Three.
इसके साथ इसको एक्सचेंज कर दीजिए। इसके लिए इसका नाम एक्सचेंज सॉर्ट है। सिलेक्शन इसलिए क्योंकि किसी एक को सिलेक्ट करते हैं, पूरे से कंपैरिजन करते हैं, इसलिए इसके नाम ये पड़े हैं। हर चीज के पीछे एक लॉजिक है। बबल सॉर्ट में मैंने आपको बताया था, बबल नीचे नीचे जाते जाते बड़ा होता चला जाता है। अगर आप पानी में बबल छोड़ते हैं तो वो छोटा सा बनता है, बट ऊपर जाते जाते सरफेस तक बड़ा हो जाता है। सिलेक्ट इंसर्शन सॉर्ट कहाँ पे हमें इंसर्ट करना है, कार्ड का गेम हो तो वहाँ से वो आप चीज समझ सकते हैं, खेला हो आपने तो। एक्सचेंज सॉर्ट या सिलेक्शन सॉर्ट क्यों कहना है वो आप समझ पा रहे होंगे। फोर आ गया यहाँ पे, एट सिक्स एंड नाइन। अब देखिए अगले पास में क्या होगा, ये दो बड़े आ चुके हैं। फोर को मानेंगे, सबसे कंपैरिजन करेंगे, सबसे छोटा जो मिलेगा उसके साथ इसको स्वैप कर देंगे। अब इस बार इससे सबसे छोटा कोई नहीं मिला, यही मिला। देखिए हम कभी भी इसमें बाहर नहीं आ सकते, सिलेक्शन सॉर्ट में हमेशा पूरे का पूरा चलाना ही पड़ेगा। वो चलाना इसलिए पड़ता है, मैंने उस जब ये डिटेल में आपको सारी सॉर्टिंग कराई है तब मैंने बहुत डिटेल में समझाया था। बबल सॉर्ट में जब स्वैप होना बंद हो जाता है दैट मीन्स आप एरे सॉर्टेड हो चुका है। बट आप इसमें देखो, इसमें इस केस में स्वैप नहीं करना पड़ेगा। क्या एरे सॉर्टेड है क्या नीचे? हेलो, नहीं है ना, इसलिए इसमें ऐसा नहीं है कि आप अगर स्वैप नहीं हुआ इसका मतलब वहीं पे रोक दो प्रोसेस को, इसमें चलाना ही पड़ेगा एन माइनस वन।
नो.
इसलिए एक्सचेंज सॉर्ट की बेस्ट वर्स्ट एवरेज सभी केस में complexity order of n square आएगी। क्यों आएगी अभी कर लेंगे डिस्कस करके, ठीक है। यानी इसकी सब सब केस में बेस्ट वर्स्ट एवरेज ये इकलौता है जिसकी सब केसेस में सेम है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पे चार तक बच चुके, तीसरे पास पे वन थ्री फोर तो हट चुके, एट सिक्स और नाइन बचे। एट को मानेंगे मिनिमम, सारे से करेंगे कंपैरिजन, जो सबसे मिनिमम उसके साथ कर देंगे स्वैप, यानी सिक्स के साथ ये हो जाएगा स्वैप। तो वन थ्री फोर सिक्स आ जाएगा ऊपर, एट आ जाएगा यहाँ, नाइन आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगले पास में हम नाइन को मानेंगे मिनिमम, सबसे कंपैरिजन करेंगे, सबसे छोटा यही है। पासेस कितने चल चुके हैं बच्चों? एन माइनस वन। हर पास में एक हो रहा है ना, हेलो, इसमें यहीं पे मैं बेस्ट Worst average सब खत्म कर देता हूँ।
Yes sir.
आप मेरी बात सुनिए। पहले पास में कितने कंपैरिजन हुए हैं? पहले पास में कंपैरिजन काउंट करो आप। एन माइनस वन फिर एन माइनस टू फिर n minus three up to last तक कितने होंगे?
N minus
वन यानी कंपैरिजन की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आएगी? ऑर्डर ऑफ़ एन स्क्वायर ठीक है? अब देखो स्वैप इस, इसमें ना सबसे बढ़िया एडवांटेज पता है क्या है इंसर्शन सॉर्ट में? अगर कोई ये आपको पता है पेपर में क्वेश्चन ऐसे आ जाए ना, शायद ही कोई बच्चा सही करेगा। पेपर में क्वेश्चन ये आ जाए कि इन our computer exchange यानी swapping process takes too much time है ना? सबसे ज़्यादा टाइम कौन ले रहा है? जैसे कंपैरिजन या कुछ ऑपरेशन इतना टाइम नहीं ले रहा है जितना स्वैप ऑपरेशन ले रहा है। तो which one of the following sorting technique is best नीचे चार ऑप्शन दे दिए bubble sort insertion sort quick sort और हीप सॉर्ट ठीक है? अब एक बात बताओ बबल में क्या होता है? इसकी इससे कंपैरिजन छोटा है तो स्वैप होगा कंपैरिजन स्वैप होगा कंपैरिजन स्वैप होगा कंपैरिजन स्वैप होगा। ऐसा ही होता है ना? हेलो उसने क्या कहा है? सबसे कॉस्टली ऑपरेशन कौन सा है? स्वैप है ना? इंसर्शन में भी ऐसा ही हो रहा था अभी अभी हमने पीछे करा, है ना?
हाँ।
मर्ज वो मर्ज सॉर्ट में भी ऐसा ही होता है, इसकी इससे कंपैरिजन करके होता है। मगर अगर बात करें सिलेक्शन सॉर्ट की सिलेक्शन सॉर्ट में निताश्री पहले पास में मैक्सिमम कितने स्वैप हो सकते थे? मैक्सिमम।
एन माइनस
पहले पास की बात कर रहा हूँ, पहले पास में आप इसको मिनिमम मानते हैं, पूरे से कंपैरिजन करते हैं। जो सबसे छोटा आता है उसके साथ इसको एक्सचेंज करते हैं। तो एक्सचेंज एक से ज़्यादा कभी हो ही नहीं सकता।
एक एक सर। सर ये इसमें मैक्सिमम मिनिमम कैसे लेते हैं? मतलब कि हम हमेशा मिनिमम ही लेंगे या मैक्सिमम ही लेंगे?
अच्छा मेरी बात सुनो, अगर आपको एरे को सॉर्ट करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में तो आप मैक्सिमम मानना शुरू कर लीजिए। पहले पार्ट में इसे मानते मिनिमम, मैक्सिमम, पूरे से कंपैरिजन करते, जो सबसे मैक्सिमम आता उसके साथ इसे एक्सचेंज कर देते। इस केस में नाइन मैक्सिमम आता, नाइन के साथ इसको एक्सचेंज कर देते, तो एरे क्या बन जाता, नाइन आ जाता यहाँ पे, four three one six and eight आ जाता नीचे। अगले पास में इसको मानेंगे मैक्सिमम, पूरे से कंपैरिजन करेंगे, जो सबसे ज्यादा मैक्सिमम आएगा इस केस में ये मैक्सिमम है, तो नाइन आ जाएगा ऊपर, एट, फिर आएगा थ्री वन सिक्स और फोर। थ्री को मानेंगे मैक्सिमम, पूरे से कंपैरिजन करेंगे, सबसे मैक्सिमम कौन आया, सिक्स, इसके साथ एक्सचेंज कर देंगे। तो इस तरीके से एरे कौन किस ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएगा, डिसेंडिंग में।
इसमें
मगर हर पार्ट में मैक्सिमम स्वैप कितने हो सकते हैं, एक, या तो नहीं होगा या एक।
एक।
तो वर्स्ट केस में स्वैप की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो सकती है, ऑर्डर ऑफ एन। जबकि सब में इंसर्शन सॉर्ट हो कोई मर्जी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर तक पहुँच जाता है। तो स्वैप के लिए सबसे बेस्ट कौन है, सिलेक्शन सॉर्ट। समझ में आया क्वेश्चन कैसे फ्रेम हो सकता है? तो थोड़ा दिमाग लगा के चीजों को पढ़ोगे समझोगे तो कोई भी चीज आपके दिमाग से बाहर जा ही नहीं सकती।
yes.
मैं कह रहा हूं आप प्रोसेस चला के देखिए, आपके दिमाग में हर चीज बसी रहेगी।
पेपर में क्वेश्चन आ भी जाता, आपको चार सॉर्टिंग दे रखी होती तो आप ये देख लो वर्स्ट केस में सबके स्वैप, सब स्वैप की कॉम्प्लेक्सिटी किसकी ज़्यादा है? तो बबल सॉर्ट की स्वैप की कॉम्प्लेक्सिटी आती है order of n square. Quick की कितनी आती? क्विक में आपने काउंट नहीं किया, बट उसमें तो एक पास में ही चलने में ऑर्डर ऑफ़ एन से ऊपर है। आपको एन माइनस वन पास ही चलाएँगे, उसमें भी एन स्क्वायर तक पहुँच जाएगी, ठीक है? इंसर्शन सॉर्ट दे रखी होती, इसमें भी ऑर्डर ऑफ़ एन स्क्वायर है वर्स्ट केस में, और साथ में एक सिलेक्शन सॉर्ट दे देता, इसमें वर्स्ट केस में होती है ऑर्डर ऑफ़ एन। तो यानी हमें सबसे बेस्ट किसमें पड़ता? अगर स्वैप सबसे कम चाहिए तो किसमें चाहिए? सिलेक्ट एक्सचेंज सॉर्ट में।
सिलेक्शन
तो क्वेश्चन वहाँ पे ना किस तरीके से फ्रेम हो रहा है, अगर आपकी चीज़ें क्लियर है ना, एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, ठीक? अब यहाँ पे आ जाइए, ये इसका हमने जनरल केस डिस्कस कर लिया था, मैंने आपको स्वैप वाली जो इंपॉर्टेंट बात थी वो बता दी। प्लस अगेन हम सेम चीज़ पे आ जाते हैं, कौन सी वाली बात पे? बेस्ट केस या वर्स्ट केस। सिलेक्शन सॉर्ट का बेस्ट केस हमें चाहिए, क्या एरे लेना चाहिए? One two three four and five, ठीक है। अब इसकी हम मानेंगे मिनिमम, पूरे से कंपैरिजन करेंगे, सबसे छोटा कौन है? यही है। स्वैप होगा क्या?
नो
हेलो बोलिए बच्चों, स्वैप की ज़रूरत है?
नो।
नहीं है ना? तो पहले पा, पहले पास में, पास वन में कंपैरिजन कितने हो गए? कंपैरिजन कितने हो गए?
N minus minus one ज़ीरो.
एन माइनस वन। स्वैप कितने हो गए? ज़ीरो, है ना? अगर हम नेक्स्ट पास की बात करें, पास टू में, पास टू में one two three four five तो ऐसा था, टू को मानेंगे मिनिमम, पूरे से करेंगे कंपैरिजन, स्वैप होगा क्या किसी के साथ?
नहीं।
अब आप कहोगे सर जैसे बबल सॉर्ट में बाहर ले लिया था, स्वैप नहीं हुआ था, बाहर ले लिया था, है ना?
No sir.
हेलो, स्वैप नहीं हुआ था तो बाहर ले लिया था, ले लिया था कि नहीं? यहीं पे एग्जिट करा दिया था कि और चला के देखने की ज़रूरत नहीं है, स्वैप ज़ीरो है तो वहीं से एग्जिट ले लो, यानी एरे सॉर्ट हो चुका है, गारंटेड है, बबल सॉर्ट में ये गारंटेड बात है। लेकिन यहाँ पे आपको अगर ये बात लग रही हो ना, तो मैं एरे को थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्यों कह रहा हूँ। अगर यहाँ पे बच्चों फाइव और फोर होता तो पहले पास में कंपेरिजन होंगी एन माइनस वन, स्वैप होगा क्या? सबसे छोटा तो वन ही रहेगा ना। हेलो, दूसरे पास में टू की सबसे कंपैरिजन होगी, स्वैप होगा किसी के साथ?
Yes sir.
नहीं, सबसे मिनिमम यही है।
नहीं होगा।
तीसरे पास में तीन को मानेंगे, पूरे से कंपैरिजन होगी, स्वैप होगा?
नहीं।
नहीं होगा। आप कभी भी एग्जिट ले सकते हैं क्या? आपको पता ही नहीं है जब तक आप पूरा ना चला ले। यानी इसमें पासेस कितने चलाने पड़ेंगे हमेशा? एन माइनस वन चलाने ही पड़ेंगे। और पहले पास में कंपैरिजन कितनी हो रही थी? एन माइनस वन, दूसरे में होंगी एन माइनस टू, तीसरे में एन माइनस थ्री, लास्ट में होंगी एन माइनस वन। तो यानी समझ में आ रही है कंपैरिजन की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आएगी? हमेशा order of n square. Passes की हमेशा ऑलवेज पास कितने चलाने पड़ेंगे? ऑर्डर ऑफ़ एन, ठीक है। स्वैप की बात करें तो देखो पहले पास में ज़ीरो स्वैप, इसमें ज़ीरो स्वैप, इसमें ज़ीरो स्वैप, लास्ट पास में एक स्वैप हुआ। तो देखो इसमें पास मैक्सिमम कितने हो सकते थे बच्चों? हर पास में मैक्सिमम एक ही तो स्वैप हो सकता है। अरे कैसा भी उल्टा सीधा हो, हर पास में मैक्सिमम स्वैप कितना हो सकता है? वन। यानी स्वैप की वर्स्ट केस में कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ़ एन हो सकती है, इससे ज़्यादा नहीं होगी। इस सिचुएशन में तो बेस्ट केस का था, बेस्ट भी नहीं था, मैंने कहा बेस्ट लेने के ये मैंने इसलिए बनाना पड़ा क्योंकि आपके पास क्या था, आपको मैं दिखाना चाहता था कि हमें पूरे के पूरे पासेस क्यों चलाने पड़ेंगे। तो इसमें लास्ट केस में भी ज़ीरो होता। ज़ीरो होता तो पासेस स्वैप की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आती है? ऑर्डर ऑफ़ वन मेरे ख्याल से बात समझ गए होंगे। मगर आप अगर ओवरऑल देखना चाहेंगे वेस्ट केस की कॉम्प्लेक्सिटी ओवरऑल कितनी बनेगी? आप तीनों को जोड़ना पड़ेगा ना n square plus n plus one तो आंसर क्या आएगा बचाइए बच्चों? कॉम्प्लेक्सिटी इसकी क्या बोलनी पड़ेगी? Order of N Square
N square.
And
N square.
मेरे ख्याल से ये बात अब सबको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी, है ना?
Sir.
बाकी मैं डिटेल वाली भी और ये वाली भी दोनों वीडियो अपलोड कर दूँगा। सॉर्टिंग एक बार बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर लेना। और वैसे शायद जैसा मैं अभी करा रहा हूँ, इसके बाद वो वाली डिटेल वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है? इसी से काम चल जाएगा, ठीक? इसका वर्स्ट केस अगर आप मान लो five four three two one हद से स्वैप करना पड़ेगा। कॉम्प्लेक्सिटी उसमें भी यही रहेगी तो टाइम बचाते हैं, उसको नहीं कर रहे। क्विक सॉर्ट क्लियर हो रही है बच्चों? मतलब उसमें कुछ और अंतर नहीं आएगा। पासिस चलेंगे एन माइनस वन तो पासिस की सेम रहेगी वर्स्ट केस में। कंपेरिजन सब में इतनी होनी है तो एन स्क्वायर आएगा ही। स्वैप मान लो हर पास में एक एक स्वैप हो भी जाएगा तो मैक्सिमम स्वैप कितने हो जाएँगे? ऑर्डर ऑफ़ एन स्टिल आप जोड़ेंगे तो n square plus n plus n तो कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आएगी? तब भी ऑर्डर ऑफ़ एन स्क्वायर यानी सिलेक्शन सॉर्ट में पता है बच्चों, एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है which one of the following sorting algorithm has same complexity in every case तो देखो, दो ही होते हैं कौन कौन से? एक तो मर्ज सॉर्ट है मर्ज सॉर्ट की सब में कितनी होगी? एन लॉग एन हीप की भी सब में एन लॉग एन होती है, इसकी सब में n order of n square होती है। बट जब कभी क्वेश्चन ऐसा देगा ना तो इन तीनों में से बाकी सारे सॉर्ट देगा और इनमें से कोई एक ही देगा, समझ में आई? हेलो अरे बात क्लियर हो रही है आपको?
जी सर।
अब मैं अगला चौथा लिखवा देता हूँ, फिर पाँचों की समराइज्ड एक बार लिखवा दूँगा। उस समरी के बेसिस पे हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। ये बात सबको सबको क्लियर है ना? हेलो
yes sir.
हाँ सर।
Sir.
ओके चलिए। क्विक सॉर्ट पहले एक बार कर लेते हैं जल्दी से। क्विक सॉर्ट का प्रोसेस मैं आराम से बता रहा हूँ और मैं बेस्ट और वर्स्ट को यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, वो हम कर चुके थे। मतलब उतना डिस्कस करूँगा जितने से आपको ध्यान रखने वाला ज़रूरी है ना। एक पहले क्वेश्चन ले लेते हैं, क्या है? Eight two nine five six three seven और मान लीजिए ज़ीरो, ये मान लिया। बच्चों इसमें कैसे करते हैं कि इस पहले एलिमेंट को मानते हैं पाइवेट एलिमेंट, क्या मानते हैं?
Five.
Pivot element. Pivot element इसको सिलेक्ट किया, राइट से कंपैरिजन करते हैं। प्रोसेस समझ लेना, किसी को नहीं समझ में आए पूछ लेना, ये नहीं हम जल्दी जल्दी आगे चल रहे हैं, है ना। पाइवेट एलिमेंट इसको माना, राइट से कंपैरिजन करेंगे। जैसे ही देखो हमारा पर्पस क्या है, पहले तो ये देख लीजिए। क्विक सॉर्ट का काम है कि मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करना चाहता हूँ। लेफ़्ट पार्ट में बचे पाइवेट एलिमेंट से सारे छोटे और राइट पार्ट में पाइवेट एलिमेंट से सारे बड़े। अगर मैं असेंडिंग ऑर्डर में चाह रहा हूँ तो डिसेंडिंग में चाहते हैं तो प्रोसेस को उल्टा कर दीजिए, दैट्स इट. सभी सॉर्टिंग टेक्निक्स में जो मैं बता रहा हूँ वो असेंडिंग के लिए बता रहा हूँ। डिसेंडिंग चाहिए, प्रोसेस जो मैं बता रहा हूँ उसको रिवर्स कर दो। मैक्सिमम बता रहा हूँ तो मिनिमम कर लो, मिनिमम बता रहा हूँ तो मैक्सिमम। क्लियर हुई? अब जैसे इधर से मैं क्या कह रहा हूँ, इससे मिनिमम मिले तो स्वैप कर दो, आप मैक्सिमम को ढूंढ लो फिर। हेलो, क्लियर है भाई? कोई एक बोलता भी रहो। नेहा है आप प्रेजेंट क्लास में? नेहा पता नहीं कहाँ पे। पूजा?
Yes sir.
Okay. और प्रियंका? प्रियंका भी पता नहीं। चलिए ठीक है, करते हैं। वर्षा, प्रदीप,
हाँ सर।
आकांक्षा, आशु,
हाँ जी भैया।
सर एक बार इसे रिपीट करना सर।
गौरव, किसको? अभी प्रोसेस तो अभी किया ही नहीं, अभी रिपीट करूँगा आशु, अभी तो प्रोसेस शुरू कर रहे हैं, ठीक है। हमें करना क्या है, देखिए हम राइट से लेंगे, जैसे ही इससे मिनिमम मिलेगा स्वैप कर देंगे, ठीक है। तो राइट से देखिए क्या आ रहा है, राइट से छोटा कौन मिल रहा है, जीरो मिल गया, तो जीरो के साथ ही स्वैप हो जाएगा। हेलो, बात समझ रहे हैं आप?
Yes sir. Yes sir.
मान लीजिए, चलो मैं चेंज कर लेता हूँ, इधर नाइन मान लेता हूँ, इधर जीरो मान लेता हूँ, कभी अभी लगे पहले में चेंज हो गया क्या, ठीक है, अभी सही है। नाइन छोटा नहीं है, सेवन छोटा है, तो सेवन के साथ इसको स्वैप कर दीजिए। ये बात समझ में आ रही है आशु? तो पहले पास के बाद देखो क्वेश्चन ये बन सकते हैं, ये मुझे क्यों कराना पड़ रहा है कि कैसे बन सकता है क्वेश्चन। तो जब आप पहली पहली बार ऑपरेशन चलाएँगे तो सेवन चला जाएगा इधर, two zero five six three eight and nine. अभी अब लेफ्ट से देखेंगे तो इससे बड़ा देखेंगे, लेफ्ट से इससे बड़ा कोई दिख रहा है क्या? हेलो, लेफ्ट में आप पूरी कंपैरिजन कर लीजिए, इससे बड़ा कोई है नहीं है ना।
इससे बड़ा No sir. No sir.
ना नो।
यहाँ पे लिस्ट दो पार्ट में ब्रेक हो जाएगी, लेफ्ट में सारे इससे छोटे, राइट में सारे इससे बड़े। अब वो तो देखो इत्तेफाक है ना कि ऐसा बन गया कि एक ही पास के बाद हो गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, इस पूरे को अलग से उठाओगे, इस पूरे को अलग से उठाओगे, यानी इस पार्ट को अलग सॉल्व करोगे, इस पार्ट को तो सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं क्योंकि एक ही एलिमेंट है। लेफ्ट सब सेक्शन को सॉल्व कर लीजिए सिर्फ। लेफ्ट सब सेक्शन को करेंगे seven two zero five six and three. Seven को उठाइए, मानिए पाइवेट, राइट से कंपैरिजन करिए, इससे छोटा कोई मिलेगा उसके साथ स्वैप कर दीजिए। थ्री इससे छोटा है तो क्या होगा, थ्री आएगा यहाँ, यहाँ पे क्या आएगा, hello, two zero five six और सेवन।
Zero five seven.
एलिमेंट ही हमारे ऐसे हो रहे हैं कि हर बार स्वैप ही हमारा पूरे का पूरा हो जा रहा है। खैर यहाँ पे क्या होगा इस बार, फिर दो पार्ट में लिस्ट ब्रेक हो जाएगी लेफ्ट में, क्योंकि राइट से आप कंपैरिजन करेंगे इससे बड़ा कोई मिलेगा ही नहीं, तो राइट में इसके सारे बड़े हैं मानते हैं, लेफ्ट में सारे छोटे हैं। तो अब फिर लेफ्ट सब पार्ट को अलग से सॉल्व करना पड़ेगा। लेफ्ट सब पार्ट में देखिए क्या है, three two zero five and six. Three को लीजिए, इधर से कंपैरिजन करिए, जैसे ही इससे कोई छोटा मिलेगा स्वैप कर दो। छोटा कौन मिला है यहाँ पे देखो, आप समझ पाएँगे असल में, थोड़ा दो तीन बार चलेगा ये। जीरो के साथ स्वैप हो जाएगा, तो जीरो आ गया यहाँ, थ्री यहाँ, वो टू यहाँ पे, थ्री यहाँ पे, फाइव यहाँ पे, सिक्स यहाँ पे। अब इधर से लेंगे, अब इसमें भी पहली बार में ब्रेक हो गया, लेफ्ट में दोनों छोटे हैं, राइट में दोनों बड़े हैं। हेलो, और ये ऑलरेडी सॉर्टेड भी हैं। इस पूरे का रिजल्ट उठा के यहाँ रख दीजिए, इस पूरे का रिजल्ट उठा के यहाँ पे रख दीजिए, इसका रिजल्ट उठा के यहाँ पे रख दीजिए, पूरा एरे सॉर्टेड होके मिल जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं?
Yes sir.
कोई एक मुझे जनरल तरीका लेना पड़ेगा, इसमें मजा आया नहीं होगा, एग्जाम्पल लेना पड़ेगा कोई सही सा।
Five four zero seven six three one और नाइन। अब की बार होगा, थोड़ा काम चलेगा। फाइव को मानते हैं, राइट से कंपेयर करते हैं, एक बार और देख लीजिए। जैसे ही इससे छोटा मिलेगा स्वैप कर दो, तो इससे छोटा कौन है? वन, स्वैप हो जाएगा ना, तो ये जाएगा one four zero seven six three five and nine. बच्चों क्लियर है? अब इधर से देखना है तो हम इससे बड़ा देखते हैं, इससे बड़ा कौन मिला?
Yes sir.
सेवन, सेवन के साथ इसको एक्सचेंज कर दीजिए। वन फोर जीरो फाइव, यहाँ पे आएगा सिक्स थ्री, यहाँ पे सेवन और नाइन। पाइवेट एलिमेंट आ चुका है यहाँ पे। राइट में करने के लिए क्या करते हैं, जैसे ही इससे कोई छोटा मिलता है, इधर से देखेंगे तो छोटा, क्योंकि पर्पस क्या है, लेफ्ट में सारे छोटे बचने चाहिए, राइट में सारे बड़े। आप देख लो क्या अभी ये सिचुएशन है, लेफ्ट में सारे छोटे हों, लेफ्ट में तो छोटे हैं बट राइट में सारे बड़े होने चाहिए, नहीं है, तो फिर करना पड़ेगा।
Yes sir.
थ्री अब मिला, थ्री के साथ इसको एक्सचेंज करिए, वन आएगा यहाँ फोर जीरो, यहाँ पे आ जाएगा थ्री, यहाँ पे आएगा सिक्स, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे नाइन। अब दोबारा सिचुएशन चेक करिए, लेफ्ट में सारे छोटे होने चाहिए, राइट में सारे बड़े, राइट वाली तो है, लेफ्ट वाली फुलफिल नहीं हो रही, तो आप फिर यहाँ से चलेंगे, इससे बड़ा ढूंढेंगे।
नहीं।
अब वन फोर सिक्स मिला है, जीरो, यहाँ पे आ जाएगा क्या थ्री, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे नाइन। अब देखिए लिस्ट दो पार्ट में ब्रेक हो जाएगी, लेफ्ट सब पार्ट और राइट सब पार्ट। लेफ्ट में सारे छोटे हैं, राइट में सारे बड़े हैं।
Yes sir.
जरूरी नहीं है सॉर्टेड हो, राइट वाले देखो सॉर्टेड दिख गए, लक है हमारा, क्वेश्चन ऐसा है। लेफ्ट में सारे सॉर्टेड नहीं है ना, लेफ्ट को फिर मानेंगे दोबारा से लिस्ट, दोबारा से क्विक सॉर्ट चलाते रहेंगे। ये बात सबको क्लियर है भाई? हेलो, ये है क्विक सॉर्ट का प्रोसेस।
Yes sir.
तो कभी प्रोसेस चलाने को आता है तो वो हो जाएगा। बेस्ट केस वर्स्ट केस तब मैंने डिस्कस किया था, अभी डायरेक्ट बता रहा हूं। मान लीजिए one two three four five six seven eight मुझे असेंडिंग ऑर्डर में चाहिए। क्या चाहिए मुझे? असेंडिंग ऑर्डर में चाहिए। हेलो,
Yes sir.
अब मैं मान रहा हूं, देखिए यहाँ पे दुविधा क्या है, अगर आप ऑलरेडी सॉर्टेड ले लो ना, यही इसका वर्स्ट केस है। कैसे है मैं आपको अभी दिखाता हूं। बच्चों मैंने उस दिन आपको यह भी बताया था क्विक सॉर्ट को चलाने में ये जो एल्गोरिदम यूज कर रहे हैं ना दो पार्ट में ब्रेक करने के लिए, इस एल्गोरिदम का नाम मैंने आपको बताया था, कोई बताएगा क्या नाम बताया था? एक एल्गोरिदम चलाते हैं ब्रेक करने के लिए, इसका नाम है पार्टीशन, Partition algorithm.
Divide and conquer partition.
और इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है? ऑर्डर ऑफ एन। ब्रेक करने में कितना टाइम लग सकता है? ऑर्डर ऑफ एन। आप चाहे काउंट करके देख लीजिए, यहाँ पे जितने एलिमेंट थे आप कंपेरिजन काउंट कर लीजिए मैंने कितने की हैं। ऑर्डर ऑफ एन मान लो हद से हद ये आठ एलिमेंट है, दस है तो बारह हो जाएंगे, चौदह हो जाएंगे, पंद्रह हो जाएंगे, बीस भी हो जाए तो टू एन को भी तो आप एन ही बोलते हैं ना। हेलो, बात समझ रहे हैं आप? तो पार्टीशन एल्गोरिदम की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है, ब्रेक करने में कितना टाइम लगता है? ऑर्डर ऑफ एन। ये बात आप समझ गए होंगे, है ना। अब आप यहाँ पे देखिए दोबारा से, यहाँ पे क्या है, हम इसका बेस्ट केस जो है उसमें जो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी आती है वो वर्स्ट वाली आती है। रीजन क्या है आप देखिए, इसको पाइवेट मानिए आकांक्षा, कंपैरिजन करेंगे हम लेफ्ट से, इससे बड़ा ढूंढने की कोशिश करेंगे, इससे सॉरी छोटा, इससे छोटा मिलेगा क्या आकांक्षा?
नहीं।
कंपैरिजन कितनी लग चुकी है? एन माइनस वन यानी पार्टीशन एल्गोरिथम में देख ऑर्डर ऑफ़ एन टाइम लग चुका ना ब्रेक करने में।
हम्म
अब जो ये लिस्ट ब्रेक होगी आकांक्षा लेफ़्ट में इसके कितने एलिमेंट बचे हैं? ज़ीरो राइट में कितने बचे हैं?
जीरो मतलब सब बड़े ही हैं।
एन माइनस वन तो देखो, मैंने आपको वो लिखना सिखाया था कल जब मैं पढ़ा रहा था क्या?
अ,
रिकर्सिव फॉर्मूला तो आप देखिए, अगर मैं टी एन मान लीजिए टी एन मतलब ये टाइम है लगा in quick sort quick sort में जो टाइम लगता है एन एलिमेंट के ऊपर। तो अगर आप देखो, दोबारा मुझे अब क्विक सॉर्ट कितने एलिमेंट के ऊपर लगानी पड़ेगी? लेफ़्ट में तो बचे ज़ीरो राइट में कितने बचे हैं?
हम्म।
N minus one plus break करने में कितना टाइम लग चुका है? एन यानी आपका टी एन इक्वल्स टू क्या बन गया है?
एन
T n minus one plus n अगर आप इसमें सब्सटीट्यूशन मेथड लगा के सॉल्व करेंगे, जो मैंने पहले करा चुका है तो कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी?
plus
ऑर्डर ऑफ़ एन स्क्वायर तो देखो, यहाँ पे आप ध्यान क्या रखिए, ये फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्विक सॉर्ट का वर्स्ट केस में क्या होता है, क्या रिकर्सिव फॉर्मूला तो ये इंपॉर्टेंट वैसे है। अगर ये ध्यान है तो वर्स्ट केस में कॉम्प्लेक्सिटी खुद आ जाएगी order of n square clear हो गई बात? इसमें पासेस या चीज़ें पूछेगा नहीं।
जी सर।
नेक्स्ट हो गया क्विक सॉर्ट का अगर हम बेस्ट केस माने। देखो, आकांक्षा यहाँ पे हुआ क्या है? अगर मुझे मान लो सौ घंटे का काम मिला क्विक सॉर्ट क्या कहती है?
हम्म। तो
फुल्ली डिवाइड एंड कंकर की अप्रोच है। अगर मैं दो आदमी रखूँ, एक को पचास घंटे का दे दूँ, दूसरे को पचास घंटे का काम दे दूँ तो मेरा काम तब फास्ट होगा ना। अगले वाले भी वे चालाक हों कि वे अपने नीचे दो मजदूर पकड़ लें पच्चीस पच्चीस घंटे का काम दे दें। तो जो काम सौ घंटे में हो रहा था वो अब पच्चीस में हो जा रहा है। समझ रहे हो?
हाँ जी। हम्म हम्म
मान लो देने में मुझे किसी को देने में जो टाइम लग रहा है, बस वो काउंट करना है। तो बेस्ट काम कब होगा? जब लिस्ट हर बार दो पार्ट में ब्रेक हो और दोनों लगभग इक्वल हो। लग, भाई लगभग ना भी हो बट अगर हम बेस्ट केस माने तो वो तो हम हाइपोथेटिकली इमेजिन करते हैं ना।
हम्म हाँ जी
जैसे हम सभी सॉर्टिंग में मानते हैं कि ऑलरेडी सॉर्टेड मिल गया। इसका बेस्ट केस कौन सा होगा? जब एरे दो पार्ट में, दो इक्वल हाफ़ में ब्रेक हो जाए। भाई इधर आधे एलिमेंट हो, ये यहाँ बच गया, इधर आधे हो।
हम्म,
इस पे अलग से सॉल्व कर लूँगा, इस पे अलग से। ये फिर आगे इसके दो पार्ट बना देगा, इस पार्ट को अलग सॉल्व कर लो, इसको अलग इसको अलग इसको अलग। समझ रहे हो? हर बार अपने हाफ़ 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 में जाता जा रहा है। ये बात क्लियर हो रही है? तो देखो बेस्ट केस में इसका रिकर्सिव फॉर्मूला क्या बनता है? टी एन इक्वल्स टू हमने दो पार्ट में ब्रेक किया हाफ़ हाफ़ में। T n by two half अलग हो गई और हाफ़ पे अलग से चलाना पड़ा।
N by two हम्म
प्लस ब्रेक करने में तो टाइम सेम लग रहा है ना पार्टीशन एल्गोरिथम से। क्लियर हुई?
हम्म
अगर आप इसका रिकर्सिव फॉर्मूला लिखेंगे तो ये बन जाएगा two T n by two plus n. और इसको कल मैंने मास्टर्स भी बताया था, चाहे आप सब्सटीट्यूशन से सॉल्व कर लीजिए। मास्टर्स अच्छा कल का रिवाइज हो जाएगा। कैसे करते थे मास्टर्स में? ए क्या निकालते थे?
हाँ।
एन की power log b base a.
N log
ये था तुम्हारा ए, ये था तुम्हारा बी। तो अगर हम निकालें एन की power log two base two, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन। तो ये बन गया एन।
हाँ ये एन हो जाएगा लॉग
मैंने बताया था अगर ये और ये सेम हो जाते हैं तो आंसर कितना होता है? This into log n.
N हाँ एन
तो यानी आंसर कितना आ गया? एन लॉग एन। मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो गई होगी। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे याद रखने के लिए, एक तो फॉर्मूला और दूसरा इसकी कॉम्प्लेक्सिटी।
हम्म।
सारे हो चुके हैं?
अच्छा भैया एक मिनट पीछे वाले पेज पे जाना बस।
हम्म।
हाँ इस वाले में हम लगा सकते हैं क्या ये वाला फॉर्मूला?
नहीं, इसमें नहीं लगेगा। मास्टर्स मेथड तब लगता है जब A T N by B की फॉर्म में हो।
ओके ठीक है ठीक है।
ठीक है? <clears throat> इसलिए मैंने सब्सटीट्यूशन भी दिखाया था। ठीक है? खैर, अब हम मर्ज सॉर्ट को डिस्कस कर लेते हैं। मर्ज सॉर्ट कैसे काम करता है? देखो बच्चों प्रोसेस उस दिन मैंने इसका डिटेल समझाया था। अभी जस्ट आपके काम, पिछली बार एक क्वेश्चन आया D triple S B TGT में कि मर्ज एक एरे दे दिया, पूछ लिया आफ्टर टू स्टेप्स इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? जो लोग सुबह थे उन्हें फिर भी ध्यान होगा, सुबह हमने किया था। नेहा, आप मौजूद हैं क्या? ये ज्वाइन करके छोड़ दे रही है क्लास कैसे? आशु, गौरव
जी सर।
गौरव,
हाँ जी सर।
ठीक है। पूजा, निताश्री, आप लोग हैं ही, प्रदीप है ही। ठीक है। आशु म्यूट कर ले, तेरे से डिस्टर्बेंस आ रही है। ओके। अब यहाँ पे मर्ज सॉर्ट कर रहे हैं। देखिए सेम एलिमेंट ले लीजिए कुछ भी, एट नाइन या एट कुछ भी ले लो, two six one five seven zero और थ्री, मान लीजिए ये एलिमेंट है। बच्चों इसका प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट होता है। ये इकलौता सॉर्ट बताया था मैंने जो आपका एक्स्ट्रा स्पेस भी ले रहा था। क्विक सॉर्ट भी लेता है बट वो थोड़ा लेता है, लॉग एन लेता है, बाकी ये एक्स्ट्रा स्पेस लेता है। इसकी space complexity order of N होती है, यानी मर्ज सॉर्ट आपका क्या नहीं है बताइए, इन प्लेस नहीं है, it is not in place, है ना, नॉट इन प्लेस।
in place में।
ठीक, बाकी सारे इन प्लेस किसको बोल रहे थे, जो with in the array sort होते हैं। देखो किसी में आपने एक्स्ट्रा स्पेस लिया क्या, बबल सॉर्ट एक्सचेंज सॉर्ट जो आप सॉल्व कर रहे हैं, जो भी एरे में पड़ा है उसी के बेसिस पे कर रहे हो ना, कुछ एक्स्ट्रा नहीं ले रहे किसी में भी। जबकि क्विक सॉर्ट में देखो हमने हमने मैंने आपको समझाया था स्टैक, है ना, फंक्शन कॉलिंग में स्टैक का यूज करते हैं। जब हम इसको दो पार्ट में ब्रेक करते हैं, ये लेफ्ट सब पार्ट अलग सॉल्व होगा, राइट सब पार्ट अलग सॉल्व होगा। इसके लिए हम किसका यूज करते हैं, यूज करते हैं हम इसके लिए स्टैक का। और स्टैक की इसमें जो कॉम्प्लेक्सिटी आएगी ना बच्चों, मतलब अगर हम देख लें वर्स्ट केस में ये जो एक्स्ट्रा स्पेस ले सकता है, इसकी अगर स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वर्स्ट केस में बात करूं तो ऑर्डर ऑफ लॉग एन ले सकता है। कितना ले सकता है, ऑर्डर ऑफ लॉग एन।
नो।
तो लॉग एन को हम इतना अलग स्पेस, मान लो सौ एलिमेंट थे तो छह सात बाइट छह सात ब्लॉक ले रहा है, तो उसको फिर भी इतना बड़ा नहीं मान रहे। मतलब अगर पेपर में अगर क्वेश्चन ही आ जाए कौन सा इन प्लेस नहीं है, और ऑप्शन में दे रखा है bubble sort, exchange sort, selection sort और क्विक सॉर्ट, तो आप आंसर लगाएंगे क्विक सॉर्ट। समझ आ रही है कि नहीं? हेलो, क्योंकि ये भी एक तरीके से इन प्लेस नहीं है। मैंने आपको जो चार्ट बता रखा है, जो डिटेल वाला पढ़ा रखा है, उसमें एक चार्ट बना रखा है लास्ट में, इन प्लेस और नॉट इन प्लेस का, ठीक है, वहां पे भी आप उसको देख सकते हैं। फिलहाल वापस आता है यहाँ पे, ये बात मैंने लिख दी, एक्स्ट्रा स्पेस लेता है, एक्स्ट्रा स्पेस। आज इसी को भेजूंगा, इसी को आप सिर्फ करके देख लेंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन अभी कर लेंगे और कुछ क्वेश्चन सुबह कर लेंगे तीस चालीस मिनट में, ठीक। मतलब इसका पूरा फंडा खत्म कर देंगे आज ही, जिससे कल हम नेक्स्ट ही काम करें स्टैक वो ट्री और ग्राफ खत्म।
Tree sir.
ठीक है, चलिए। अभी यहाँ पे मर्ज सॉर्ट में आपको क्या करना है? आप ऐसा मान लीजिए, पहले पास में आप ऐसा मान लो, ये नीचे से होता हुआ चलता है, बट आप ऐसा समझ लीजिए कि इन दोनों की कंपैरिजन होगी और ये आपस में इनकी इससे, इसकी इससे इसकी इससे, पास वन में देखो एक बात को और ख्याल रखना बच्चों, वो ये कह रहा है two way merge sort, three way merge sort, four way merge sort, five way. Generally two ही कहता है, नाइनटी नाइन परसेंट कुछ नहीं बोल रहा, तो merge sort by default two way है। अगर वो बोल दे थ्री वे मर्ज सॉर्ट है, तो प्रदीप जो अभी हमने दो एलिमेंट लिए हैं ना, समझ ले हम तीन ले लेंगे, तीन को सॉर्ट करेंगे, समझ रहे हो निताश्री, ये बात क्लियर हो रही है क्या बोल रहा हूँ?
हाँ सर।
Yes sir.
देखिए अभी आप क्या करेंगे, टू और एट को कंपेरिजन करेंगे और स्वैप कर देंगे, जिस भी हिसाब से इनको अरेंज कर लेंगे। वन और सिक्स अरेंज कैसे होंगे, ये वन और सिक्स बन जाएँगे। फाइव और सेवन तो फाइव और सेवन ही रहेंगे, जीरो और थ्री जीरो और थ्री रहेगा। पास वन में दो दो एलिमेंट ले लिया, पास टू में दो की जगह आप चार चार को ले लो, इसको सॉर्ट करो, इसको अलग से सॉर्ट करो, तो अब ये क्या बन जाएगा, one two six and eight. ये बनता कैसे है वो डिटेल मैंने पहले समझा रखा है, पेपर के पर्सपेक्टिव की बात कर रहे हैं, या आपको किस तरीके से रिवाइज करनी है चीजें, उसके लिए इससे भी काम चला सकते हैं आप। रिवाइज वो वाला समझा ही रखा है, वहां पे भी देख सकते हैं उन वीडियो से। फाइव सेवन जीरो थ्री, तो zero three five and seven ये बन गया। पास टू के बाद अगर वो पूछ लेता ना एरे क्या होगा, तो this is your array after pass two. Clear? Hello.
हम्म।
और पास थ्री, अगर आप पास थ्री में देखेंगे तो अब पूरे एट एट, अब देखो एलिमेंट अभी आठ लिए हैं, तो बस यहीं तक पास थ्री में सॉल्व हो जाएगा। इसमें से कौन कौन सा क्वेश्चन बन सकता है वो भी मैं बता दूंगा। तो अब पास थ्री में इन दोनों को, इन दो ब्लॉक को उठा लो, तो ये बन जाएगा zero one two three five six seven eight. समझ में आ रही है कैसे हो रहा है सॉर्टेड? अब देखो इसमें क्वेश्चन क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये मर्ज सॉर्ट जो होता है not in place, in place नहीं होती। बच्चों देखो इसमें कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ही तो कंपेयर करते हैं। ये स्टेबल होता है, स्टेबल का भी बात बता दूंगा स्टेबल क्या होता है। ये स्टेबल होती है, तो मर्ज सॉर्ट क्या है, स्टेबल होती है, स्टेबल ये है, इन प्लेस ये नहीं होती। दो क्वेश्चन तो ये बन सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन, मर्ज सॉर्ट की हर पास में हर किसी में complexity order of n log n रहती है, तो एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है, इन किसकी सभी में सेम है। तो अगर मान लो ऑप्शन में दे दिया उसने क्विक सॉर्ट, क्विक सॉर्ट की सब में सेम होती है क्या बच्चों? बेस्ट में अभी करा है एन लॉग एन थी, और वर्स्ट में क्या करा था, जब एक ही पार्ट में टूट रहा था एन स्क्वायर आई थी।
नहीं होती सर।
फिर हमने बबल सॉर्ट, बबल सॉर्ट की बेस्ट केस में थी एन, वर्स्ट में थी एन स्क्वायर। अगर हम इंसर्शन सॉर्ट कर दें, बेस्ट केस में थी एन, इसमें थी एन स्क्वायर, यहाँ पे दे दे मर्ज सॉर्ट, तो आंसर क्या होगा, मर्ज सॉर्ट। या इसकी जगह अगर ये सिलेक्शन भी बोल देता ना, तो सिलेक्शन की भी आपको पता है सभी केसेस में क्या होती है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, तो ये भी आंसर हो जाता। क्वेश्चन समझ गए कैसे फ्रेम होते हैं?
ये है तरीका।
जी सर।
मर्ज सॉर्ट में से तीन क्वेश्चन बता दिए। चौथा क्वेश्चन मर्ज सॉर्ट का क्या बन सकता है? पासेस वाला। आफ्टर वन पास या टू पास कितना होगा? क्लियर हो रहा है? One pass, two pass, three pass ऐसे पूछ सकता है।
Yes sir.
एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे हिसाब से है, वो क्वेश्चन ये बन सकता है, if N elements हैं हमारे पास, then passes कितने चलेंगे? कोई बताएगा मुझे कितने पासेस चल सकते हैं या चलते ही हैं? एनीवन? वर्षा है क्या? नहीं है वरना पूछता। गौरव? गौरव?
सर लोगन।
लॉगन ओके सही है ये। बच्चों आप यहाँ पे चला के देखो, हमारे पास एट एलिमेंट थे, एट एलिमेंट थे ना। पास वन में पहले दो दो करके कर लिए, फिर चार चार और लास्ट वाले में आठ के आठ सॉर्टेड हो गए। समझ रहे हो बच्चों? हेलो, आप इस आठ को ऐसा समझ लिए, पहले चार, फिर यहाँ से दो दो में ब्रेक हो गया, यानी हर बार जो लिस्ट बन रही है वो अपने हाफ हाफ में ब्रेक हो रही है, तो लॉग एन बन जाएगा कि नहीं?
Yes sir.
मैंने आपको जब बाइनरी Search समझाया था तब भी ये बात समझाई थी।
Yes sir.
तो यहाँ पे आप कभी भी देख सकते हो, अगर एलिमेंट दस होते, अगर यहाँ पे दो एलिमेंट और मान लीजिए, मान लीजिए पंद्रह और उन्नीस होते, तो पहली बार जब दो दो का हुआ था इन दो को भी सॉर्ट कर लेता तो एक पंद्रह और उन्नीस ही रहते। अगली बार चार चार का बना तो ये चार बनते, ये चार बनते, ये दो तो अलग ही रह जाते, इसका कुछ होता ही नहीं। अगली बार इनका आठों की बनती, एक लिस्ट बन जाती, ये दो अलग ही रह जाते। अगली बार इन सब की होती और सारे मर्ज हो जाते। समझ में आ रही है बच्चों क्या बोल रहा हूं मैं या नहीं?
Yes sir.
तो इसीलिए तब पास कितने हो जाते? चार। तो यानी अगर हम एग्जैक्टली बोले पास कितने चलेंगे तो ऑर्डर ऑफ ऐसे, इसका अपर केस। ये बात समझ में आ गई गौरव? अपर केस भी जरूरी है, 3.2 का मतलब फोर पासेस चलेंगे। बात समझ में आ गई कि ये नहीं? जबकि हम बबल सॉर्ट में बात करें, वर्स्ट केस में कितने पास चल रहे हैं? ऑर्डर ऑफ एन। भाई पांच एलिमेंट थे तो चौथे पास में ही तो जाके सारे सॉर्टेड होंगे। ऐसे ही सिलेक्शन में ये हुआ था, ऐसे ही इंसर्शन में ये हुआ था, लेकिन यहाँ पे पासेस हमेशा लॉग एन ही चलेंगे। ये बात मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो गई होगी। ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि बाकी सब में पासेस ज्यादा चलते हैं। जैसे आप क्विक सॉर्ट में भी पास इस तरीके से, क्विक सॉर्ट में बेस्ट केस में लॉग एन पास चलेंगे, इसलिए उसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वर्स्ट केस में मतलब कितनी जा सकती है? लॉग एन जा सकती है, बेस्ट केस में जाएगी, वर्स्ट केस में तो जाती ही नहीं है। वर्स्ट केस में कोई देखो इधर देख लो एक बार, वर्स्ट केस में इधर वाला हिस्सा तो स्टैक में रखने की जरूरत ही नहीं है ना, केवल यही तो जाएगा। हेलो,
हम्म।
जबकि बेस्ट केस में हमें इधर भी कॉल करना पड़ेगा फ़ंक्शन, इधर वाला भी कॉल करना पड़ेगा। तो वो वो कहानी है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वहाँ पे भी लग सकती है। फ़िलहाल यहाँ पे इसमें पैसेज कितने चल सकते हैं? लॉग एन अभी हम हीप सॉर्ट पढ़ेंगे, जब हम ट्री पढ़ लेंगे, तब हम ये बात जानेंगे कि हीप सॉर्ट में भी पासेस जो होते हैं ना, वो ज़्यादा चलते हैं। हीप सॉर्ट की कॉम्प्लेक्सिटी फ़िलहाल के लिए एन लॉग एन कर लीजिए आप, ध्यान, जिससे क्वेश्चन करने में आपको मदद मिल जाए। क्लियर हो गई? छोटी सी बात और बता देता हूँ, वो इन प्लेस और नॉट इन प्लेस वाली, आकांक्षा पूछ रही थी शायद। स्टेबल या नॉट स्टेबल वाली, पहले बता देते हैं। इन प्लेस अच्छा पहले in place not in place की कर लेते हैं। इन प्लेस वो होती है, इन प्लेस जो अपने ही एरे में सॉल्व हो जाती है। Sort with in the array उसको क्या बोलते हैं हम? क्या बोलते हैं बच्चों? कि इन प्लेस सॉर्टिंग है।
In place.
अब हम इन प्लेस की बात करें तो देखिए बबल सॉर्ट इन प्लेस थी। इंसर्शन भी अपनी एरे में हो रही ये भी है। एक्सचेंज सॉर्ट भी खुद में ही हो रही है, ये भी है। ठीक है? इसके बाद हम हीप की बात करेंगे, हीप भी खुद में ही हो जाता है। अभी आपने हीप पढ़ा नहीं है, हीप भी खुद में हो जाता है तो हीप भी है। ठीक है? अब कौन कौन नहीं है? मर्ज सॉर्ट नहीं है और क्विक सॉर्ट भी नहीं है।
सो
समझ गए आप बात की नहीं? हेलो?
जी सर।
जी सर।
सबको क्लियर है ये बात? तो ये क्वेश्चन ये भी बन सकता है। तो इन प्लेस तो पता ही है विद इन the array जो सॉल्व होती है। इसके बाद नेक्स्ट वाला क्या है? नेक्स्ट वाला कौन सा है बच्चों? स्टेबल या नॉट स्टेबल किसको बोलता है?
स्टेबल।
स्टेबल सॉर्ट वो होता है जिसमें ना चेंजेस नहीं होते। क्या नहीं होते? चेंजेस रिलेटिव पोजीशंस चेंज नहीं होती। रिलेटिव पोजीशंस मतलब बच्चों मान लीजिए मैं ऐसा ले लूँ, बहुत छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूँ। तीन तीन और एक, इसमें एलिमेंट्स रिपीटेड है। यही स्टेबल का मतलब भी होता है कि सेम एलिमेंट जो होता है ना, अब एक बात बताइए, ये जो अब देखने में तो दोनों तीन है, इसलिए मैंने इन्हें अलग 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 नाम दे दिया, थ्री ए, थ्री बी और वन। ये वाला तीन इस वाले तीन से ऊपर था प्रदीप की नहीं? तो सॉर्टिंग के बाद भी इसकी पोजीशन इससे पहले ही रहनी चाहिए।
हाँ सर।
भाई सॉर्ट होके इसका आंसर वन थ्री थ्री आना है, मगर वन थ्री बी थ्री ए आ जाए तो ये वाला थ्री जब इससे पहले था तो ये पहले ही रहना चाहिए ना, वो चेंज नहीं होना चाहिए, उसको स्टेबल बोलेंगे। अब बबल सॉर्ट अगर काम करती प्रदीप तो क्या काम करती बबल सॉर्ट? इसकी इससे कंपैरिजन होती? स्वैप होता क्या?
हाँ सर।
स्वैप होता?
नहीं।
नहीं होता सर सेम।
नहीं होता। फिर इस थ्री की इससे होगी, स्वैप होगा, तो क्या होगा?
हम्म।
थ्री ए रहेगा यहीं, यहाँ आ जाएगा वन और थ्री बी आ जाएगा यहाँ पे।
वन।
अगले पास में क्या होगा, इसकी इससे कंपैरिजन होगी, वन जाएगा ऊपर और इसको तो छोड़ ही देंगे, थ्री ए आ जाएगा यहाँ पे, थ्री बी यहाँ पे।
हम्म हम्म।
अब अगले पास को चला के देखने की जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
आप देखो, जो मैंने ए और बी सिर्फ इसलिए लिखे, दोनों थ्री ही हैं, बट ध्यान रखने के लिए। तो बबल सॉर्ट कैसा हुआ? स्टेबल हुआ। बात समझ में आ रही है?
ओके।
जी सर।
ओके, अब अगर मैं बात करूँ, इसी चीज़ को हम एक्सचेंज सॉर्ट में ले लेते हैं।
हम्म।
किसमें? एक्सचेंज सॉर्ट में। सेम एरे ले रहा हूँ, थ्री ए, थ्री बी और वन। इसको मिनिमम मानूँगा, पूरे से कंपैरिजन करूँगा, सबसे मिनिमम जो मिलेगा उसके साथ इसको एक्सचेंज कर दूँगा। सबसे मिनिमम कौन मिला? वन। तो वन आ गया ऊपर, थ्री भी रहेगा यहाँ और थ्री ए रहेगा यहाँ पे।
हाँ।
ये बात समझ में आ रही है?
नीचे।
अब देखो वन को छोड़ देंगे, अब थ्री बी को मिनिमम मानूँगा, पूरे से कंपैरिजन करूँगा। अब एक बात बताओ, नीचे भी थ्री है, क्या थ्री थ्री से छोटा है क्या? तो स्वैप नहीं होगा। फाइनली क्या बचेगा?
हम्म।
One, three B and three A. तो एक बात बताओ, रिलेटिव पोजीशन चेंज नहीं हो गई? जो थ्री पहले था वो बाद में नहीं आ गया?
हाँ।
जी सर।
तो यानी कि स्टेबल तो होगा ये, और नॉट स्टेबल लिख देता हूँ यहाँ पे। और देखो एक्सचेंज सॉर्ट नॉट स्टेबल है, जिसमें भी ये मिनिमम मैक्सिमम वाला कॉन्सेप्ट चला रहे हैं ना बच्चों, जिसमें भी, मैं बहुत हल्के तरीके से इसको बता रहा हूँ। देखो आपको सिर्फ प्रोसेस तो ध्यान होगा ना, नॉट स्टेबल, प्रोसेस एक्सचेंज सॉर्ट का ध्यान है ना, पहले को मिनिमम मानेंगे, पूरे से कंपैरिजन करेंगे, सिर्फ उसी एलिमेंट से स्वैप होगा जो उससे छोटा होगा, है ना, यानी जो सबसे छोटा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्विक सॉर्ट में क्या करते हैं, पहले को पाइवट मानते हैं, इधर से कंपैरिजन करते हैं, जो इससे छोटा मिलेगा उसके साथ इसको एक्सचेंज कर देंगे। वहाँ पे भी तो यही कहानी हो रही है, इसलिए वो भी है। हीप आपने पढ़ा नहीं, बट हीप में भी हम इसी तरीके से काम करते हैं, इसलिए हीप सॉर्ट भी स्टेबल नहीं है। यानी बबल सॉर्ट और इंसर्शन सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट, ये तीनों आपके स्टेबल है। मेरे ख्याल से इतनी कहानी बहुत है, ठीक है। सॉर्टिंग पूरा खत्म है आपका, सारी सॉर्टिंग टेक्निक्स खत्म है, ठीक है। इसके अलावा एक शेल सॉर्ट पे क्वेश्चन बन जाता है, जब ये कर रहे हैं तो शेल सॉर्ट भी कर लेते हैं एक बार। सुबह मैंने शेल सॉर्ट कराया भी था शायद, जब क्वेश्चन उसका बीच में आ गया था, बट एक बार अभी समझा देता हूँ।
रेडिक्स करवा था सर रेडिक्स।
रेडिक्स था सर सुबह।
हाँ रेडिक्स भी है, शेल भी है। शेल का अच्छा क्वेश्चन नहीं आता, रेडिक्स सॉर्ट पे कई बार आ जाता है। करने को तो शेल सॉर्ट भी कर सकते हैं, बट रेडिक्स सॉर्ट कर लीजिए, रेडिक्स का क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो रेडिक्स सॉर्ट कैसे काम करता है, और बच्चों देखो रेडिक्स सॉर्ट हो गया, शेल सॉर्ट हो गया जो मैं अभी बता रहा था, ये सब सारी जो है नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग है। अच्छा ये क्वेश्चन तो कर लीजिए, नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग। अभी ना नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग क्यों बोलते हैं? सुबह मैंने रेडिक्स सॉर्ट कराया था, आपको समझ आ रहा है इसे नॉन कंपैरिजन बेस्ड क्यों बोलते हैं? हिना, हिना आप हो भी या नहीं? बोली नहीं, कहीं पे भी कुछ पूछा भी नहीं।
हाँ। हाँ।
इसको नॉन कंपैरिजन, देखो जितनी भी अभी आपने पढ़ी ना वो सारी कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग है, हीप सॉर्ट, मर्ज सॉर्ट, ये सारी। रेडिक्स सॉर्ट कैसी है? नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग है। क्यों है वो मैं बता रहा हूँ, क्यों है बच्चों। देखिए हम पहले अच्छा प्रोसेस डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद इस कहानी को देखेंगे। रेडिक्स सॉर्ट को डिस्कस करते हैं। आप एरे ले लीजिए एलिमेंट, मान लीजिए मैं ले लिया nine, eighty two, fifty six, seven hundred twenty और नाइन्टी थ्री और टू नाइन्टी फाइव, ये एलिमेंट मैंने ले लिए। सभी प्रोसेस को ध्यान से देख लीजिएगा बच्चों। इसमें हम सबसे पहले जो सॉल्व कर सॉर्ट करते हैं वो on the basis of Their first element करते हैं। फ़र्स्ट एलिमेंट मतलब जैसे ones hundred one ones tens hundred तो प्लेस वाइज करते हैं।
यूनिट जी सर।
इसीलिए इसको रेडिक्स बोल रहे हैं। आपको पता है ना, जैसे टेन रेस टू की पावर में काउंट करते हैं, इसको रेडिक्स बोलते हैं किस रेडिक्स में कर रहे हैं। इसलिए इसका नाम रेडिक्स सॉर्ट है। क्लियर है? मैंने, आप लोगों ने अगर वो पढ़ा हो ना नंबर सिस्टम तो वो रेडिक्स के ऊपर ही तो बेसिस होता है ना। जैसे बाइनरी में टू है, डेसिमल में टेन है, वो सारी कहानी। पूजा, बात वो निताश्री समझ में आ रही है? है ना? ओके। अब इसको देखिए, सबसे पहले आप करेंगे यहाँ पे किसके बेसिस पे सॉर्ट?
यस सर आ रही।
कौन से डिजिट पे? वंस वाले प्लेस पे। तो वंस प्लेस पे सबसे छोटा कौन आएगा? 720। देखो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, आफ्टर टू स्टेप क्या बनेगा? तो पहले पास में क्या हो रहा है, जीरो वाला आ गया यहाँ पे, फिर कौन आएगा यहाँ पे देखिए टू वाला आएगा, है ना? हेलो, तो 82, फिर आएगा 93, देन आएगा क्या? अच्छा एक चीज और मुझे आपको दिखाना था, अगर यहाँ पे 22 होता ना बच्चों, क्या होता? 22 और ले लिया मैंने, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि आपको ऑर्डर अगर सेम एलिमेंट मिल जाए। अब देखो इस रेडिक्स पे सेम थे ना दोनों, ये भी टू है और ये भी टू है, तो जो टू वाला पहले लिखा हुआ था उसको पहले रखेंगे, यहाँ आएगा 22, फिर आएगा 93, फिर कौन है 295, अरे बोल भी लीजिए भाई,
हाँ
फिफ्टी सिक्स
295 के बाद 56, देन आएगा 9।
जी सर।
मेरे ख्याल से हो चुके सारे एलिमेंट, है ना?
हाँ जी सर।
तीन, तीन, छह, सात, सात हो गए, ठीक है। अब हम सेकंड प्लेस पे पहुँचेंगे, यानी कि अब देखो इसमें सेकंड प्लेस नहीं है तो सेकंड प्लेस इसका क्या होगा, जीरो होगा कि नहीं नाइन, नाइन वाले का? हेलो, जिसके इससे पहले जीरो ही मानेंगे, इसका फाइव है, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे एट है, यहाँ पे टू है।
Yes sir.
अब देखो टू वाले पहले, सबसे पहले तो आ जाएगा जीरो वाला, यानी सबसे पहले कौन आ जाएगा, nine. Hello clear?
Zero nine
इसके बाद यानी जीरो नाइन था ना, चाहे जीरो नाइन मान लीजिए, आपकी मर्जी है।
हाँ जी सर।
two two twenty
इसके बाद हमारे पास टू वाले तीन है, टू वाले सॉरी एक तो ये टू वाला है और एक टू वाला ये है, दो ही है। तो पहले आएगा बच्चों सेवन ट्वेंटी, इसके बाद आएगा ट्वेंटी टू।
seven twenty
यहीं पे गड़बड़ कर सकते हैं कि सेकंड स्टेप के बाद आउटपुट क्या होगी, तुम सोचो ट्वेंटी टू रख के चटक बन जाओगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद ट्वेंटी टू हो चुका है, इसके बाद आपका क्या आएगा फिफ्टी सिक्स, है ना, फिफ्टी सिक्स के बाद आएगा एटी टू, देन आपका आएगा क्या नाइन्टी थ्री, then आएगा टू नाइन्टी फाइव।
ninety ninety three.
यहां तक कहानी हो गई। इसके बाद तीन क्या
सर सेवन ट्वेंटी आया। सेवन ट्वेंटी
सेवन ट्वेंटी क्यों आया सबसे पहले?
हाँ।
देखो टू वाले में अगर हम देखें तो टू वाला एक एलिमेंट ये है और एक ये है, तो जो जिस ऑर्डर में पहले है ना तो उसको ही पहले रखेंगे। तो पहले कौन था, सेवन ट्वेंटी पहले था कि ट्वेंटी टू पहले था?
ठीक।
ट्वेंटी टू।
सेवन
यही देखो बच्चों मैंने यहाँ पे भी समझाया था निताश्री, यहाँ पे आप देखिए एट्टी टू और ट्वेंटी टू में छोटा तो ट्वेंटी टू था, बट मैंने एट्टी टू को पहले क्यों लिखा, फिर ट्वेंटी टू को क्यों लिखा, क्योंकि ऑर्डर में पहले कौन था, गिवन एरे में एटी टू पहले था। बात समझ में आ गई कि नहीं? हेलो, क्लियर है?
जी सर।
अब अगला और लास्ट पास। अब देखो इसमें जैसे कोई पूछ ले कितने मैक्सिमम पास चलेंगे तो जितने रेडिक्स का नंबर होगा। मैक्सिमम नंबर कितने डिजिट का है? तीन डिजिट का तो तीन पासेस में सॉर्ट हो जाएगा, कहानी खत्म, यानी लास्ट पास कर रहे हैं अब इस पास में देखिए, हम, अब देखो अगर इसमें नहीं है तो इसकी ये ज़ीरो ही मानेंगे। इसका क्या है? सेवन। हेलो, यहाँ पे ज़ीरो मान लेंगे, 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 यहाँ पे है टू। तो सबसे पहले ज़ीरो वालों को लो। सबसे पहले ज़ीरो वाला जो भी है उसमें सबसे पहले कौन आ रहा है? नाइन। तो नाइन आएगा पहले।
Nine twenty two
फिर ज़ीरो ट्वेंटी टू है तो ट्वेंटी टू, फिर fifty six, then eighty two, then ninety three. Clear?
fifty two
Zero वाले सारे आ गए।
two ninety seven
इसके बाद हम लेंगे टू वाला। टू वाला कौन है? टू नाइनटी फाइव। इसके बाद लेंगे सेवन वाला, सेवन ट्वेंटी। एरे सॉर्ट हो गया कि नहीं? हेलो, पासेस मैक्सिमम कितने चलाने पड़े?
हम्म।
पासेस कितने चलेंगे? जितनी रेडिक्स होंगी।
नंबर मैक्सिमम
तीन डिजिट का है तो तीन चलेंगे।
नंबर
हाँ सर।
मान लीजिए हमारे पास कितनी डिजिट्स हैं? डी डिजिट्स हैं, है ना? हेलो, डी डिजिट्स हैं अगर, तो कितने पास चलेंगे? डी। और हर पास में कॉम्प्लेक्सिटी, वो कंपैरिजन कितने लग रहे हैं? एन एलिमेंट के बराबर। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी ऑर्डर ऑफ़ डी एन। समझ में आ रही है कि नहीं? कहीं पे वो ये बोल सकता है मैक्सिमम के डिजिट का नंबर है, तो कॉम्प्लेक्सिटी क्या बोल देते? के एन। अरे ये बात समझ में आ गई रेडिक्स सॉर्ट की? अब आप में से, हाँ यही तो पूछना चाह रहा हूँ मैं आपको, कंपैरिजन ना हो रहा है?
सर इसमें कंपैरिजन भी होंगे।
अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पे कंपैरिजन करके नहीं निकाल रहे?
फिर फिर ये नॉन कंपैरिजन कैसे होगी सर ये?
यही तो क्वेश्चन पूछना था महाराज, यही क्वेश्चन मैं बोलने वाला था कि आप सब बुद्धिमान लोग मुझे ये बताइए, ये नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग क्यों कहते हैं इसको? कोई भी कुछ दिमाग लगा के, एनीवन?
सर इसमें शायद अपने नियर वाले नोड के साथ वो कंपैरिजन नहीं हो रही, यूनिट के साथ हो रही है।
नियर वाले नंबर तो नहीं बनेगा, बाकी कुछ और सोचो, क्या बात, मतलब एग्जैक्टली नहीं है ये लाइन, मतलब यही है, बट फिर भी।
मतलब
गौरव तेरी तो बहुत डिस्टरबेंस आती है भाई, मेरे कान में मतलब फूटने को हो जाता है। <laughs> तेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रही। कोई और भाई?
मेरा तो सर माइक ही ऑन नहीं था।
नहीं अभी हुआ था यार, कैसी बात कर रहे हो? माइक ऑन था, मैंने फोन में भी चला रखा है, फोन में चला रखा है, वहाँ दिखता रहता है किसका ऑन है, जैसे आकांक्षा का भी ऑन है और निताश्री का ऑन है, बाकी सबके माइक ऑफ है, तो दिखता रहता है। अभी तेरा ऑन हुआ था, चलो छोड़ो उस काम को, बट कोई आंसर दो मुझे। वर्षा?
क्योंकि हम एलिमेंट्स को आपस में कंपेयर नहीं कर रहे।
हाँ एग्जैक्टली। आप देखिए क्या एलिमेंट्स को कंपेयर कर रहा हूँ क्या मैं?
नहीं।
निताश्री, क्या नाइन और एट्टी टू की कभी कंपैरिजन हुई या एट्टी टू और फिफ्टी सिक्स की? किसी भी एलिमेंट की आपस में कंपैरिजन हुई है? नहीं, उनकी सिर्फ डिजिट्स की कंपैरिजन हुई है।
नो।
इसलिए अगर हम एलिमेंट्स की टर्म में बात करें तो नॉन कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग है। मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी बात। तो पेपर में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बच्चों। देखो, आपको इसमें रेडिक्स सॉर्ट इंपॉर्टेंट थी, मैंने करा दी। बाकी क्वेश्चन पता कैसे बन जाएगा? Which one of the following is not a comparison based sorting नीचे दे दिया bubble sort quick sort heap sort और शेल सॉर्ट अब आपको पता है ना सेल सॉर्ट क्या अब ये तीनों तो पढ़ी हुई है ना आपने। मैं कह रहा हूँ जो नहीं पढ़ी हुई वो समझ लेना इसके ही पार्ट है। फ़िलहाल ये तीनों पढ़ी हुई थी ना हीप सॉर्ट या कुछ भी आए।
हम्म।
अब शेल सॉर्ट हो गया या रेडिक्स सॉर्ट हो गया, ये सारी कैसी हैं?
Non.
Non comparison based sorting है। क्लियर हो गया? पेपर में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये बता दिया। रेडिक्स हो गया शेल हो गया, ये दो ही नाम आप ध्यान रख सकते हैं शेल सॉर्ट रेडिक्स सॉर्ट ठीक है?
तो शेयर सॉर्ट कैसे होती है?
देखो शेल सॉर्ट कभी कहीं पे मैंने उसका क्वेश्चन देखा नहीं, क्योंकि इसका फिर भी प्लेस के बेसिस पे ना पासेस वाला आ जाता है। अब ऐसे करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें, वो थोड़ा करने को तो वो भी कर लेंगे, अभी करने को तो जो डिटेल वाली क्लास में इनकी पूरों की बता दी कैसे कैसे चल रहा है। बट जैसे आप इसको रिवाइज भी करेंगे, आप ये सोचिए पेपर के पर्सपेक्टिव से कितना इंपॉर्टेंट है, ये भी मोर देन इनफ वाली कहानी है, ठीक है?
ठीक है।
अब जैसे ये कभी कहीं आया ही नहीं, ना कभी किसका शेल सॉर्ट का क्वेश्चन एनवीएस में आया होगा, ना केवीएस में, किसी भी टीजीटी पीजीटी कहीं पे भी आप देखोगे ना, कैसे भी पेपर में शेल सॉर्ट का क्वेश्चन नहीं है, गेट में उठा लो, नेट में उठा लो, तो फिर क्यों इस पे टाइम लगाना है? प्रोसेस तो और भी बहुत सारे होते हैं ना, जैसे एरे में हमने वो ऑपरेशंस करे जिन पे जनरली क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं, क्लियर? ओके, तो इस वाले को मैं कर देता हूँ एक्सपोर्ट, आपको इसको भेज भी दूँगा और इसकी वीडियो बना के भी आप।